नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी के। I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो स्वागत है आप सभी का इस pw के अमेजिंग से प्लेटफॉर्म पे, और हम लेके आ चुके हैं udgam series, और इसी udgam series के सीक्वेंस में आज अपन तीसरा लेक्चर डिस्कस करने वाले हैं related to physical chemistry, right ना। इससे पहले अपन ने दो लेक्चर पढ़ चुके हैं physical chemistry में भी, और उसमें भी टॉपिक सेम है, that is what chemical kinetics, है ना। तो पिछले दो वीडियोस में अपन ने chemical kinetics के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखे थे। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स किस रिस्पेक्ट में अपन ने उनको इंपॉर्टेंट बोला था, तो कहीं ना कहीं उस पूरे टॉपिक से सवाल ज्यादा पूछे जाते हैं नेट एग्जामिनेशन में। सिमिलरली उसी तरीके से आज के सेशन में भी अपन इस chemical kinetics ही चैप्टर में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे, जिससे कहीं ना कहीं नेट में बहुत सवाल आते हैं, राइट ना, और वो बहुत आसान भी है, राइट ना। तो यहां पे आज के सेशन में जो अपन डिस्कस करने वाले हैं chemical kinetics में, वो कौन सा टॉपिक है, तो आइए मैं उस टॉपिक को इंट्रोड्यूस करना शुरू करता हूं। तो आज के सेशन में जो अपन chemical kinetics में टॉपिक पढ़ने वाले हैं, that is what catalysis, right ना। कैटलिस्ट और उसका इफेक्ट रिएक्शन रेट पे, इस पूरी स्टोरी को जानेंगे, राइट ना। और उस कैटलिस्ट के इफेक्ट में भी अपन स्पेसिफिकली किसके बारे में पढ़ेंगे, enzyme catalysis. गाइस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सवाल आते हैं, राइट ना। ये बातें मैं अभी बोल रहा हूं, मैं जब आपको प्रीवियस ईयर दिखाऊंगा तो आप इस बात को फील कर पाएंगे कि हाँ, इस पूरी स्टोरी से सवाल पूछे जाते हैं, राइट ना। तो सबसे पहले तो अपन इस पूरे सेशन में कैटलिस्ट और उसका इफेक्ट देखेंगे। अगेन फिर अपन enzyme catalysis है ना, जो enzyme catalysis है इसके बारे में जानेंगे थोड़ा बहुत, है ना। enzyme catalysis क्या होता है, इसका मैकेनिज्म क्या होता है। अगेन जैसे enzyme catalysis जानूंगा, फिर अपने पास दो मेथड होंगे या दो मैकेनिज्म होंगे। एक तो होगा जी मिकेलिस मेंटे मैकेनिज्म, और उसी के रिस्पेक्ट में एक होता है प्लॉट जो अपन पढ़ते हैं, लाइन वीवर प्लॉट। ये सारी स्टोरी क्या है वही आज के सेशन में अपन डिस्कस करने वाले। अगेन जैसी अपन ने सारी बातें जानी, ये सारी की सारी अपन ने स्टोरी जानी है, जैसी अपन ने सारी स्टोरी जान ली, फिर अगेन सवाल उठता है कि सर ये सब जाना क्यों, क्योंकि भैया इससे सवाल आते हैं, तो सवाल उसके बाद अपन कर देंगे। बिल्कुल जैसे अपन को सारी ये स्टोरी पता लगी, अपन तुरंत फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को करना शुरू कर देंगे। तो सीक्वेंस अपना यही रहने वाला है। पहले अपन कैटलिस्ट के बारे में जानेंगे थोड़ा बहुत, फिर enzyme catalysis के ओरिएंटेड अपन स्पेसिफिकली क्या क्या बातें अपने लिए इंपॉर्टेंट है, सवाल किन किन बातों से आते हैं या होंगे, वो सारी बातों को अपन पहले डिस्कस करेंगे। फिर अल्टीमेटली अपन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर देंगे, that's it, right. तो आइए बिना किसी देरी के मैं शुरुआत करता हूं आज के सेशन की। तो सबसे पहले जो अपन ने आज के सेशन में पढ़ना है, तो कहीं ना कहीं एक हाईलाइटेड वर्ड है, that is what catalysis या कैटलिस्ट। गाइस प्लीज मेरी बात ध्यान से सुनना, इस सेशन में जो भी मैं बोलूंगा वो सारी की सारी बातें सवाल में एज it is use होंगी, ठीक है, यूज होंगी, मैं एक एक करके आपको दिखाऊंगा भी, ठीक है। तो आपको इस सारी बातों को ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने लिखा कैटलिस्ट।
तो सवाल उठता है सर ये कैटलिस्ट क्या होता है? तो आपने शायद छोटी क्लासेस में सुना भी होगा, कैटलिस्ट क्या होता है। एक ऐसी सब्सटेंस होता है, ऐसा सब्सटेंस होता है जो किसी भी रिएक्शन में डाला जाता है in order to change the rate of reaction, जो उस रिएक्शन का रेट बदल देता है, बट वो खुद उसमें इन्वॉल्व नहीं होता। मतलब उसमें कैटलिस्ट में खुद केमिकल चेंजेस नहीं होते हैं। ऐसे सब्सटेंस को ही अपन क्या बोलते हैं? कैटलिस्ट। मतलब जैसे ही मैंने कैटलिस्ट डाला था वैसे ही वो रिएक्शन के बाद निकल जाएगा, उसका कोई रोल नहीं होगा, कोई कंजप्शन नहीं होगा उस रिएक्शन में, बट उसका सिर्फ एक ही रोल है, उस रिएक्शन की स्पीड को बदलना। That is what simply a catalyst, है ना। तो ये जो भी मैंने बोला इसको मैं अंग्रेजी में लिख दूंगा यहां पे, the substance that only alter the speed of reaction. Speed of reaction बोल सकते हैं या रेट ऑफ the reaction बोल सकते हैं, एक ही बात है। Without undergoing any chemical changes. तो ऐसे सब्सटेंस को ही अपन क्या बोलते हैं? Catalyst, right. The substance that alter the speed of the reaction without undergoing any chemical change, मतलब उसमें कोई केमिकल चेंज नहीं होगा, बट हां वो रिएक्शन में अगर यूज हो रहा है तो उस रिएक्शन की स्पीड को वो बदल देगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, सिंपल है, बहुत बढ़िया। अगेन सर ये तो हो गया कैटलिस्ट का मतलब। अब सवाल उठता है सर ये जो कैटलिस्ट है ये कैटलिस्ट एक्चुअली में कैसे बदलता है स्पीड ऑफ the reaction को, जरा इसको थोड़ा ब्रीफ कीजिए, है ना। आइए मैं बताना शुरू करता हूं। तो अगर मैं कहता हूं कैटलिस्ट, तो कैटलिस्ट कैसे किसी भी रिएक्शन के रेट को अफेक्ट करता है? तो कैटलिस्ट प्रोवाइड्स, ध्यान से सुनना, लाइन इंपॉर्टेंट है, catalyst provide an alternate path for the reaction. इसका मतलब आइए मैं समझाना शुरू करता हूं, और सवाल इसी बात पे भी होगा, अपने पास नेट का एक सवाल है इस बात पे, ठीक है। आइए मैं शुरू करता हूं। तो अगर मैं कहता हूं कैटलिस्ट, तो कैटलिस्ट कैसे किसी भी रिएक्शन के रेट को अफेक्ट करता है? तो कहीं ना कहीं कैटलिस्ट की अगर मैं बात करता हूं तो कैटलिस्ट करता है जी provides an alternate path for the reaction to occur, है ना। ये कहीं ना कहीं ऑल्टरनेट पाथ बताता है किसी भी रिएक्शन को होने के लिए, राइट ना। किसी भी रिएक्शन को अगर होना है तो उसका ऑल्टरनेट पाथ ये उस रिएक्शन को प्रोवाइड करता है, जिसके बेसिस पे अपन कह सकते हैं कि हां तुम्हारा रेट ऑफ रिएक्शन बदल सकता है। अब इस बात का मतलब क्या है, इस लाइन का मतलब क्या है, आइए मैं बताना शुरू करता हूं। तो आपने कभी ना कभी एक आरहेनियस इक्वेशन करके या एक्टिवेशन एनर्जी करके कोई एक कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा, है ना। I hope आप सभी ने पढ़ा होगा, राइट ना। तो उसमें अपन ऐसा कुछ ग्राफ सा बनाते हैं ना। आइए मैं इस बात को इस ग्राफ से समझाऊंगा, ठीक है। तो मैंने एनर्जी और यहां पे लिखा रिएक्शन कोऑर्डिनेट, राइट। तो अल्टीमेटली होता क्या है रिएक्शन में, किसी भी रिएक्शन को अगर अपन देखते हैं तो उसमें या तो रिएक्टेंट होता है या फिर प्रोडक्ट होता है। सिंपल। अबे कोई भी रिएक्टेंट है वो प्रोडक्ट में जाएगा। सवाल उठता है कि सर हाँ, अगर किसी भी रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में जाना है तो इसके अकॉर्डिंग एक कॉन्सेप्ट है आर्हेनियस ने जो दिया था, that is what activation energy का कॉन्सेप्ट, जिसको अपन भी कहीं ना कहीं एडमायर करते हैं कि हाँ कोलिजन सिर्फ जरूरी नहीं है, इफेक्टिव कोलिजन जरूरी है किसी भी कन्वर्जन को रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाने के लिए, ठीक है। तो अल्टीमेटली किसी भी कोलिजन को अगर इफेक्टिव होगा या इफेक्टिव होने के लिए एक मिनिमम एनर्जी चाहिए होता है, and that minimum energy is known as activation energy. तो मान लो जब मैंने कोई भी कैटलिस्ट नहीं यूज किया, कोई भी कैटलिस्ट यूज नहीं किया, कोई भी कैटलिस्ट यूज नहीं किया, तो मान ले ये कोई एक्टिवेशन एनर्जी था अनकैटलाइज्ड, वही रिएक्शन है, वही रिएक्शन है, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट ही जा रहा हूं, सेम रिएक्शन है, बट इसमें मैंने कैटलिस्ट यूज नहीं किया, तो ये इस पूरे रिएक्शन का जो एक्टिवेशन एनर्जी होगा, जो मिनिमम एनर्जी होगा किसी भी रिएक्टेंट को प्रोडक्ट जाने के लिए, उसको मैं लिखूंगा EA uncatalyzed. ठीक है जी, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। अगेन अगेन अगेन, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि लेट सपोज ये तो था जिसमें कोई भी कैटलिस्ट यूज नहीं हुआ, तो अगर मैं कहता हूं कैटलाइज्ड रिएक्शन मतलब अब रिएक्टेंट से प्रोडक्ट ही जा रहा हूं, बट इसमें मैंने क्या ऐड कर दिया जी, कैटलिस्ट। बहुत बढ़िया, शाबाश। तो अगर मैंने इसमें कैटलिस्ट ऐड कर दिया तो अब आपको एक बात डेफिनेटली मैंने अभी बताई है कि कैटलिस्ट ऐड होते ही रिएक्शन का रेट बदलेगा। अब बदलेगा तो इस पूरी स्टोरी को ही मैंने एक लाइन में लिखा कि कैसे बदलेगा, it provides an alternate path. तो अगर मैं अनकैटलाइज्ड रिएक्शन देखता हूं तो उसके लिए पाथ ये है, बट जैसे मैंने कैटलिस्ट ऐड किया तो डेफिनेटली पाथ ये तो नहीं रहने वाला, पाथ चेंज हो जाएगा, और पाथ चेंज होगा तो कुछ इस प्रकार से, अगर मैं कहूं लेट सपोज उसने पाथ ये वाला फॉलो किया, तो अब इसमें आपको क्या सीखने को मिल रहा है कि हां सर, पहले जो अनकैटलाइज्ड था उसका एक्टिवेशन एनर्जी अपन ने कैसे रिप्रेजेंट किया, EA uncatalyzed. Again again जैसे मैंने कैटलिस्ट यूज किया तो उसका जो एक्टिवेशन एनर्जी है, उसका जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो कम हो जाएगा। कम कैसे हो जाएगा, क्योंकि हाँ डेफिनेटली अगर ये एक्टिवेशन एनर्जी था तो ये ज्यादा था, अगर मैं कहता हूं उसके रिस्पेक्ट में जैसे मैंने कैटलिस्ट यूज किया तो डेफिनेटली उसका पाथ अलग हो जाएगा, that means उसका एक्टिवेशन एनर्जी का वैल्यू या तो कम हो जाएगा या ज्यादा हो जाएगा। तो अपन ने कहा लेट सपोज वो कम हो गया, तो जैसे ही वो कम हुआ तो हमने कहा कि हाँ अगर ये वाली एक्टिवेशन एनर्जी नहीं हो गई बाय यूजिंग कैटलिस्ट, तो अब इसका जो एक्टिवेशन एनर्जी होगा यहां से लेके यहां तक का, इसको मैं क्या नाम दूंगा, EA catalysed.
तो कहीं ना कहीं ये पूरी जो मैंने पीछे लाइन बोली है कि हाँ अगर मेरे पास कोई भी कैटलिस्ट है वो रिएक्शन के रेट को अफेक्ट करता है, तो कहीं ना कहीं वो ऑल्टरनेट पाथ प्रोवाइड करता है किसी भी रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाने के लिए। और जनरली ऐसा होता है, इसी में आप एक और लाइन ऐड कर सकते हो, जनरली ऐसा होता है कि catalyst lower the activation energy. Generally ऐसा होता है कि जो कैटलिस्ट है वो लोअर करता है activation energy by providing alternate path, right guys. तो ये I think so सारी बातें आपको क्लियर होंगी कि हाँ सर अगर मान लो कोई भी रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जा रहे हैं तो किसी भी रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाने के लिए एक मिनिमम एनर्जी को हिट करना पड़ेगा, एंड that minimum energy उस रिएक्टेंट से उस मिनिमम एनर्जी तक पहुंचने वाली एनर्जी का जो गैप है उसको कहते हैं एक्टिवेशन एनर्जी। पहली बात तो ये क्लियर है। दूसरा अगर मान लो मैं कैटलिस्ट ऐड कर दूं तो डेफिनेटली जो अनकैटलाइज्ड का एक्टिवेशन एनर्जी था वो अलग होगा जब मैं उसमें कैटलिस्ट ऐड करता हूं, राइट ना, और जनरली वो कम होता है। जैसे मैंने कैटलिस्ट ऐड किया उसका एक्टिवेशन एनर्जी कम, तो अब एक्टिवेशन एनर्जी कम से रिएक्शन रेट कैसे बढ़ जाता है, तो ध्यान से देख, अगर तू रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाना चाहेगा तो इसमें जल्दी पहुंच जाएगा एज कंपेयर टू यहां पे पूरा चढ़ के तुझे यहां जाना पड़ेगा। देखो जी, तो कहीं ना कहीं अपने पास ये जो चीज है जो कि कैटलिस्ट के एडिशन से मिली है, तो इसी वजह से तेरा रिएक्टेंट से प्रोडक्ट कन्वर्जन ज्यादा हो जा रहा है, that means तेरा रेट ऑफ the reaction ज्यादा हो जा रहा है। तो ओवरऑल स्टोरी का कंक्लूजन ये है कि as catalyst used the overall activation energy decreases and therefore जो रेट कांस्टेंट होगा वो बढ़ जाएगा, which ultimately means rate of reaction बढ़ जाएगा। ठीक है, तो ये सारी बातें ही आपको क्लियर होनी चाहिए और ये सारी बातें अपन ने कहां से समझी हैं, ऊपर वाले ग्राफ से। ठीक है, तो इसी को अगर मैं दूसरे ढंग में बोलूं तो अगर मैं कहता हूं EA अनकैटलाइज्ड और इसी में अगर अपन इसका कंपैरिजन कर रहे हैं EA catalysed का, तो आपको बिल्कुल स्पष्ट दिख रहा है इस ग्राफ से कि सर जो EA catalysed है, EA catalysed जो कैटलिस्ट के यूज से एक्टिवेशन एनर्जी है वो कम है, डेफिनेटली कम है, तो कम है तो अपन कहेंगे जी ये तो कम है। और अगर ये कम है तो एक्टिवेशन एनर्जी जो अनकैटलाइज्ड की है अगर वो ज्यादा है तो इसका जो रेट कांस्टेंट होगा अनकैटलाइज्ड का डेफिनेटली यार अगर अनकैटलाइज्ड का एक्टिवेशन एनर्जी इतना ज्यादा है तो ये रिएक्टेंट से प्रोडक्ट धीरे धीरे जाएगा, मतलब इसका जो रेट कांस्टेंट है वो कम हो जाएगा एज कंपेयर टू जो कैटलाइज्ड का है उसका रेट कांस्टेंट ज्यादा हो जाएगा। और अगर ऐसा है तो इसीलिए अपन कहते हैं जो रेट ऑफ रिएक्शन है अनकैटलाइज्ड का ये कम रहता है और रेट ऑफ रिएक्शन कैटलाइज्ड का ज्यादा हो जाता है। तो ये कुछ कंक्लूजन था जो अपन ने ग्राफ से निकाला, that is what the conclusion. I hope इसमें किसी को कोई दिक्कत होगी नहीं, राइट ना। ये सारी बातें अपन ने समझी है और ये बिल्कुल बेसिक सी बात है, ठीक है। अब सवाल उठता है कि सर ये जो आपने बात बताई है, ये जो बेसिक सी बात आपने बताई है जो हमको थोड़ी बहुत समझ भी आई है, क्या इस बात से सवाल आते हैं क्या यार? हाँ बिल्कुल आते हैं, है ना। तो आइए मैं पहला सवाल दिखाता हूं जो कि नेट में पूछा गया है। ये रहा जी पहला सवाल, csir net 2018 में ये सवाल पूछा गया है, दिसंबर का सवाल है। आइए मैं पहले तो आपके लिए एक बार सवाल रीड कर देता हूं, ठीक है, फिर मैं आपको बताता हूं सवाल करना कैसे। कह रहा है the activation energy of the reaction, कोई रिएक्शन हो रहा है उसका कोई एक्टिवेशन एनर्जी है, is reduced, जो घट रहा है, जितना था उससे घट जा रहा है, कितना? 12 kilo calorie in the presence of enzyme. Enzyme क्या है? कैटलिस्ट होता है, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होता है, कैटलिस्ट का ही यूज है। एंजाइम का नाम दे दिया तो वो कैटलिस्ट ही है। तो पहली लाइन पढ़ते ही अब हमको कुछ कुछ हो रहा है कि हाँ अभी जो अपन पढ़ के आए हैं वो चीज कहीं ना कहीं इस पहली लाइन में अपन को नजर आ रही है। क्या? कि sir the activation energy of the reaction, activation energy of the reaction जो बदल रही है और वो भी कैसे रिड्यूस हो रही है बाय 12 किलो कैलोरीज। क्यों? Because of the addition of enzyme, presence of enzyme. और एंजाइम क्या होता है? कैटलिस्ट। अगेन कह रहा है calculate the factor by which the reaction rate increases. तो ये बात मैं अभी आपको समझा के आया हूं जस्ट अभी कि हां अगर, क्योंकि उसने रिड्यूस्ड बोला है तो कैटलिस्ट के प्रेजेंस से जो एक्टिवेशन एनर्जी है वो घट रहा है, तो हमने तो ये बात अभी जनरलाइज करी है कि सर हां अगर कैटलिस्ट के यूज से उसका एक्टिवेशन एनर्जी कम होगा तो डेफिनेटली उसका रेट कांस्टेंट ज्यादा होगा क्योंकि वो तुरंत फटाफट से जाएगा, और अगर उसका रेट कांस्टेंट ज्यादा हुआ तो रेट ऑफ रिएक्शन भी ज्यादा होगा। तो इस पूरी स्टोरी में अब अपन को रेशो बताना है और इसका कॉन्सेप्ट अपन अभी सीख क्या है, ठीक है। तो आइए उस सवाल को करते हैं, ध्यान सुनना, ठीक है। तो इस सवाल को करना कैसे है, तो बिल्कुल अपन को दो केस दे रखे हैं, एक तो uncatalyzed and again catalyzed. ये दो केस है, एक तो कैटलाइज्ड है, एक अनकैटलाइज्ड। अब कैटलाइज्ड मतलब जिसमें अपन एंजाइम का यूज कर रहे हैं और अनकैटलाइज्ड मतलब जिसमें अपन एंजाइम का यूज नहीं कर रहे। तो जैसा अगर मैं एक बार फिर से सवाल पढ़ूं तो उसने पूछा अपन को the factor by which reaction rate increases, कौन से फैक्टर से तेरा, कितने फैक्टर से तेरा रिएक्शन रेट इंक्रीज करेगा अगर तेरा एक्टिवेशन एनर्जी इतना घट रहा है, यह सवाल है।
तो आइए, बिल्कुल आसान सवाल है। सबसे पहले तो अपन को अनकैटलाइज्ड रिएक्शन के लिए अगर मैं लिखूं तो हमको एक चीज पता है, के क्या होता है according to activation energy, A e to the power E A upon R T. अगर मैं आर्हेनियस के अकॉर्डिंग देखूं तो रेट कांस्टेंट और एक्टिवेशन एनर्जी का रिलेशन ऐसे लिखा जाता है, और इस बात को भी अपन डिस्कस कर चुके हैं, राइट ना। इसी सीरीज में आपको जो सबसे पहला अपन ने टॉपिक डिस्कस किया था that is what Arrhenius equation. तो जिन्होंने नहीं दिखा है वो जाके देख सकते हैं, ठीक है। So that is what the relation of rate constant with activation energy which is given by Arrhenius, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब इसी का यूज करके जब मैं कहता हूं अनकैटलाइज्ड है तो मैं सिंपल डिनोट करूंगा UN is equals to A e to the power E A UN upon में RT, ठीक है। UN मतलब अनकैटलाइज्ड। अगेन अगर कैटलाइज्ड है तो मैं C use करता हूं या CAT कह ले, again A e to the power E A upon में RT। अब उसने कहा है the factor by which, मतलब कितने गुना, इसका मतलब होता है कितने गुना। अगर एक्टिवेशन एनर्जी इतना घट रहा है तो रेट कितने गुना बढ़ा होगा, that means इसके कंपैरेटिव में ही तुम्हें आंसर करना है कि इससे इतना गुना बढ़ा होगा या इतना गुना कम हुआ होगा, तो इन दोनों को रिलेट करना है। अब रिलेट कैसे करूं, डिवाइड कर दो, डिवाइड कर दो जी, करो जी डिवाइड। देखो K uncatalyzed upon K catalyzed बराबर, इसको डिवाइड करूंगा तो this will cancel out, this will cancel out, बचेगा क्या? इसको और ढंग से लिखना चाहता है तो K catalyzed upon K uncatalyzed लिख ली। इसको जब तू सॉल्व करेगा तो A e to the power E A catalyzed upon में R T, A e to the power E A uncatalyzed upon में RT। Simple कुछ नहीं किया, बस डिवाइड किया, ए से ए कैंसिल आउट, इस माइनस वाली चीज को ऊपर लेके जाऊंगा, बस इसको सॉल्व कर रहा हूं अब simple. E to the power E A catalyzed upon R T, इसको लेके जाऊंगा तो ये बनेगा ई ए अनकैटलाइज्ड अपॉन में R T, that's it. Base are same, power should be added. Guys ये ध्यान रखना, सी जस्ट एक सिंबल है डिनोट करने के लिए कि कैटलाइज्ड है या फिर अनकैटलाइज्ड, ठीक है। तो बेस जब सेम होते हैं और मल्टीप्लाई में होते हैं तो पावर ऐड होती है। E to the power minus E A जो कैटलाइज्ड है upon R T plus E A जो अनकैटलाइज्ड अपॉन में RT। इसको सॉल्व कर लेंगे अपन, बिल्कुल सॉल्व कर लेंगे। अब इसको सॉल्व करेंगे तो अपने पास जो आंसर आएगा वो ई बेस, इसको लिख सकता हूँ ई ए, आगे पीछे लिख सकता हूँ अनकैटलाइज्ड माइनस EA catalysed whole के अपॉन में क्या है जी RT। अब ऐसा क्यों लिखा? ऐसा इसलिए लिखा because मुझे सवाल में एक डाटा गिवन है 12 किलो कैलोरीज, और ये डाटा मुझे क्या कह रहा है कि जब भी मैं एक्टिवेशन एनर्जी देख रहा हूं तो वो घट जा रहा है 12 kilo calories in the presence of enzyme. तो अगर मैं अनकैटलाइज्ड का देखता हूं तो उसका डेफिनेटली अनकैटलाइज्ड का एक्टिवेशन एनर्जी ज्यादा होगा, और कैटलाइज अगर मैं करूंगा तो उसका एक्टिवेशन एनर्जी कम हो जाए। तो दोनों का अगर मैं डिफरेंस देखता हूं कि जो भी अनकैटलाइज्ड है वो कितना रिड्यूस हो गया कैटलाइज से, तो जितना कैटलाइज्ड है और जितना अनकैटलाइज्ड था दोनों का जो माइनस होगा, अरे ऑब्वियसली कुछ एक्स वैल्यू मान ले अनकैटलाइज्ड का था और कुछ वाई वैल्यू इसका हो गया, तो उसने कहा कि एक्स से वाई आते आते वो 12 किलो कैलोरी घट गया, तो इन दोनों को माइनस ही करूंगा ना यार, इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ 12 किलो कैलोरी। अब एक्स था वाई पे आ गया, तो एक्स से वाई आते आते वो कितना घटा 12, तो EA uncatalyzed minus EA catalyzed is equals to 12, that means इनका डिफरेंस दे रखा है 12, ऊपर रख दो e to the power 12, unit ध्यान रखना किलो कैलोरी है भैया, किलो कैलोरी अपॉन में नीचे, अगर ऊपर कैलोरी है तो नीचे आर का यूनिट किस में आएगा 2 कैलोरीज में, तो उसको बदल ले पहले, तो इसको मैं 1000 कैलोरीज लिख सकता हूं अपॉन 2 कैलोरीज इंटू में 300। गाइज यहां पे मैंने क्या किया, मैंने सिंपली ये जो किलो कैलोरीज में था उसको कैलोरी में बदला, क्यों? क्योंकि मुझे आर का वैल्यू कैलोरी में रखना है, तो मैंने सिंपल कैलोरी में रख दिया और इसको जब मैं सॉल्व करूंगा कैंसिल आउट हो जाएगा, this will also cancel out, this becomes 6। तो ओवरऑल जो आपका आंसर आ रहा है e to the power 60 upon में, राइट, ऐसे ही कुछ आएगा, राइट। अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा तो ये बनेगा 12 into 1000, this 2 will be cancel out, overall becomes it becomes 60/3। ये आपका सिंपल सा एक e to the power 60/3 answer आएगा। अब इसको अगर आप देखोगे Kc upon K uncatalyzed that should be e to the power 60/3, इसको मल्टीप्लाई करो K uncatalyzed e to the power 60/3, और इसको जब अपन सॉल्व करते हैं, इसको फैक्टर को जब अपन सॉल्व करेंगे e to the power 60/3, तो अपने पास जो वैल्यू बनता है that is what 5 into 10 raise to power 8। तो ये Kc कितना होता है जी, 5 into 10 raise to power 8 into में के अनकैटलाइज्ड। तो ओवरऑल स्टोरी का मतलब क्या है, इस पूरे एक्सप्रेशन का मतलब क्या है, इस पूरे एक्सप्रेशन का मतलब है कि जो भी कैटलाइज्ड है, जो भी कैटलाइज्ड का रेट कांस्टेंट है, ये बात मैं अभी सिखा के आया हूं यार, अभी जस्ट सिखा के आया हूं कि जो भी कैटलाइज्ड का रेट कांस्टेंट होगा वो ज्यादा होगा। कितना कितना ज्यादा होगा, तो इस बात को हम कैसे देखेंगे जी, तो ऐसे देखेंगे जी केसी के अनकैटलाइज्ड से कितना ज्यादा है जी, इतने गुना ज्यादा, राइट ना, 5 into 10 raise to power 8। ठीक है, तो ये सारी बातें कहीं ना कहीं अपन ने जो सबसे पहले सीखी हैं इस ग्राफ से कहीं ना कहीं सवाल इसी के बेसिस पे था। तो ओवरऑल क्वेश्चन में अपन ने क्या किया, हमको एक अनकैटलाइज्ड का डाटा एक्टिवेशन एनर्जी दे रखा था, एक कैटलाइज्ड का एक्टिवेशन एनर्जी दे रखा था, और उन दोनों में डिफरेंस बोला था कि जब इतना अनकैटलाइज्ड के लिए था तो उसमें जब मैं कैटलाइज्ड की तरफ जाता हूं तो ओवरऑल डिफरेंस कितना रहता है, that is what 12 kilo calories. ठीक है, तो उसी बेसिस पे अपन ने पहले तो उसका डिफरेंस देखा, एंड then again अगर मैं बात करता हूं तो रेट कांस्टेंट का फिर अपन ने रेशो निकाला, तो कुछ इतना आंसर आएगा, that is what option number D. अब गाइस ये 4 नंबर का सवाल है और I hope ये सवाल आपको इजी लगा होगा। ठीक है, आइए मैं इसी स्टोरी को अब थोड़ा आगे बढ़ाता हूं। ठीक है, आइए। तो हमने सबसे पहले तो ये जाना कि कैटलिस्ट क्या होता है, then again catalyst कैसे किसी भी रिएक्शन की रेट को बदलता है उसको देखा। That means वो जनरली लोअर करता है एक्टिवेशन एनर्जी को, और उसका इफेक्ट भी कहीं ना कहीं अपन ने पहले समझा, फिर सवाल में अप्लाई किया। अब यहां पे तो अपन ने थोड़ा बहुत कैटलिस्ट के बारे में जाना, बट अब स्पेसिफिकली हमको अपनी जो पूरी डिस्कशन है वो enzyme catalysis के ओरिएंटेड रखनी है। तो आइए मैं शुरू करता हूं enzyme catalysis, है ना। ये जो है enzyme catalysis, इस एक पर्टिकुलर टॉपिक से, इस एक enzyme catalysis से ही सवाल पूछे गए हैं ज्यादातर नेट में। तो आज के इस पूरे सेशन में जो अपना अब से जो डिस्कशन होने वाला है that is what enzyme catalysis के ओरिएंटेड ही होने वाला है। तो अपन ने कुछ कैटलिस्ट का फंक्शन जाना कि कैटलिस्ट कैसे वर्क करता है, ठीक है। फिर उसमें अपन ने एक्टिवेशन एनर्जी और उस एक्टिवेशन एनर्जी का कहीं ना कहीं रेट ऑफ रिएक्शन पे कैसा क्या रिलेशन है उसके बेसिस पे सारी बातें बोली, फिर अपन ने सवाल भी देखा। अब जो नेक्स्ट स्टोरी अपन पढ़ेंगे that is about the enzyme catalysis. तो सवाल उठता है कि सर ठीक है enzyme catalysis है तो ये एंजाइम क्या है? तो एंजाइम एक बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होता है, ठीक है जी, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट है। तो हाँ, क्योंकि कैटलिस्ट है तो ये भी कहीं ना कहीं रिएक्शन की रेट को बदलेगा। सवाल उठता है कैसे? तो इस बात को जानने के लिए एक मैकेनिज्म दिया गया एक इंसान के द्वारा, एक आदमी के द्वारा, और उसी आदमी का नाम है मिकेलिस मेंटे। और इस बंदे ने एक मैकेनिज्म दिया टू स्टडी enzyme catalysis. तो इसी मैकेनिज्म को फॉलो करके ही अब हम इस पूरे enzyme catalysis की स्टोरी को जानेंगे। तो आइए मैं इस मैकेनिज्म में ऐसा क्या है उस बात को पहले तो ये मैकेनिज्म जानते हैं, फिर उस मैकेनिज्म के बेसिस पे हम enzyme catalysis का इफेक्ट देखेंगे या रिलेशन देखेंगे किसी भी रेट के साथ, रेट ऑफ the reaction के साथ। ठीक है जी, आइए। तो मैकेलिस मेंटे ने एक मैकेनिज्म दिया जो कुछ इस प्रकार से था। The mechanism of enzyme catalyst या enzyme catalysis is given by Michaelis Menten as, तो उसने कहा कि एक कोई एंजाइम है जो किसी भी सबस्ट्रेट के साथ बाइंड करेगा। सबस्ट्रेट क्या होता है? कोई भी ऐसा रिएक्टेंट है ना। तो एंजाइम जो किसी सबस्ट्रेट के साथ बाइंड करके डायरेक्ट प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं होगा, पहले वो कोई एक एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाएगा और उस एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स के बनने के बाद ही वो प्रोडक्ट में कन्वर्ट होगा और again enzyme as it is निकल जाएगा। क्योंकि एंजाइम एक कैटलिस्ट है और कैटलिस्ट का एक फीचर अपन ने यह भी बोला था कि हाँ वो रिएक्शन में यूज तो करेंगे, उसको डालेंगे तो, बट उसका इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा, वो सिर्फ रिएक्शन की रेट को बदलेगा। तो जैसे अपन ने यहां पे एंजाइम डाला था वैसे ही वो यहां से निकल जाएगा। ठीक है, तो this is what the mechanism which is given by Michaelis Menten. अब इस मैकेनिज्म में इन सबके रेट कांस्टेंट दे रखे हैं। ठीक है, तो इस मैकेनिज्म के बेसिस पे ही अब हम ये जानेंगे कि कोई भी एंजाइम किसी भी रिएक्शन के रेट को कैसे अफेक्ट करता है। ठीक है, तो आइए मैं जानना शुरू करता हूं। तो इस मैकेनिज्म को अगर मैं देखूं, मैकेनिज्म को, तो इस मैकेनिज्म में पहला स्टेप क्या है? जो भी एंजाइम है वो पहले सबस्ट्रेट से बाइंड करके क्या बनाएगा? एंजाइम सबस्ट्रेट, और इस स्टेप में वो इक्विलिब्रियम में रहेगा with rate constant K1 K-1। Again जो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है वो टूटेगा तो प्रोडक्ट बनेगा और एंजाइम खुद ब खुद बाहर आ जाएगा। इसका रेट कांस्टेंट क्या है जी? K2। तो ये दो स्टेप हैं जो मुझे इस मैकेनिज्म में नजर आ रहे हैं। तो गाइज इससे पिछले वाले सेशन में जब हम कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की स्टोरी पढ़ रहे थे तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की स्टोरी पढ़ते समय हमने एक बात जानी थी कि सर कॉम्प्लेक्स रिएक्शन ऐसी रिएक्शंस होती है जो मल्टीपल स्टेप, और हाँ अगर कोई भी रिएक्शन मल्टीपल स्टेप है तो हर एक रिएक्शन के लिए अब हमें रेट लिखना आता है, क्योंकि अल्टीमेटली ये बात मैं यहां पे क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि हाँ एक तो ये भी मल्टीपल स्टेप है और इस रिएक्शंस में भी, इस मैकेनिज्म में भी हमें रेट ही पढ़ना है। तो इसीलिए अब मैं जितने भी इस मैकेनिज्म में स्टेप्स हैं उन सारे स्टेप्स को पहले तो अलग अलग लिखूंगा, फिर सारे स्टेप्स के लिए मैं रेट एक्सप्रेशन लिखूंगा, राइट ना। तो आइए मैं इन सारी बातों को बोलना या करना शुरू करता हूं। तो मैंने सबसे पहले लिखा एंजाइम प्लस सबस्ट्रेट, ये क्या बनाएगा? एंजाइम सबस्ट्रेट। ये फॉरवर्ड के लिए लिख दिया मैंने। अगेन बैकवर्ड के लिए क्या हो जाएगा? Enzyme substrate E plus S. Okay, then again जो एंजाइम सबस्ट्रेट है वो टूट के क्या बनाता है तुम्हारा? Product plus enzyme. तो ये तुम्हारे पास तीन स्टेप हैं जिसमें पहले का रेट कांस्टेंट K1 है, K-1 है, K2 है। ये लिखा हमने, बिल्कुल बिल्कुल सिंपल। अब इसके लिए मुझे अब हर एक स्टेप के लिए रेट भी लिखना आता है, जो कि आपको भी आता है। dE upon dt is equals to minus ds upon dt is equals to dE या DES upon में dt is equals to K1 E into में S। ठीक है गाइस, किसी को ये चीज अगर नहीं आती है तो हमने पिछले सेशन में इन्हीं बातों को डिस्कस किया और इन्हीं के बेसिस पे सवाल किए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो अपन ने सबको अलग अलग लिख लिया, अब सबके लिए रेट लिखूंगा। तो पहले के लिए लिख लिया, दूसरे के लिए माइनस DES upon में DT, DE upon में DT, DS upon में DT is equals to K minus 1 ES। Again minus DES upon में DT, DP upon में DT, DE upon में DT is equals to K2 ES। तो हम अभी कर क्या रहे हैं, हम कहीं ना कहीं इस पूरी कहानी को जब अंत में लेके आएंगे, अंत में जो कंक्लूजन मिलेगा, अंत में जो फॉर्मूला मिलेगा, जो रिलेशन मिलेगा, सवाल उसी के बेसिस पे होंगे। ठीक है, तो मैं वो रिलेशन की ओर इस पूरी कैलकुलेशन को लेके चल रहा हूं। ठीक है जी, तो सबसे पहले तो अपन ने सबके लिए रेट लिख दिया। अब क्योंकि हमें इस पूरे रिएक्शन में जो मैकेनिज्म हो रहा है, इस पूरे मैकेनिज्म में हमें यह देखना है कि जो एंजाइम है वो इस सबस्ट्रेट, अल्टीमेटली यहां पे है क्या, जो एंजाइम है वो किसी भी सबस्ट्रेट में डाला जाता है ताकि प्रोडक्ट बन जाए, ऐसा ही हो रहा है, और एंजाइम निकल जाए। तो जब मैंने सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट जाना है, मतलब सबस्ट्रेट मतलब रिएक्टेंट, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट जाना है, तो ये तो सिंपल एक रिएक्शन है। बट अगर मैं इसमें एंजाइम डाल के जा रहा हूं तब बताओ इसका रेट कैसे बदलेगा। तो जब मैं इसमें एंजाइम डाल रहा हूं तो उस एंजाइम के डालते मैकेनिज्म कैसे जा रहा है जी, ऐसे जा रहा है। तो इस पूरी रिएक्शन का मैकेनिज्म ये है और इसके बेसिस पे मैंने अब सबके रेट लिख दिए और उस रेट की कैलकुलेशन को अब मैं करना शुरू करूंगा। तो हाँ, अगर मैं कहीं ना कहीं एंजाइम का इफेक्ट देखना चाहता हूं तो रेट अल्टीमेटली होता क्या है कि हाँ अपने पास जो भी सबस्ट्रेट है वो तेरा कितनी जल्दी प्रोडक्ट में जा रहा है, मतलब प्रोडक्ट का फॉर्मेशन कितनी जल्दी हो रहा है। ठीक है, तो ओवरऑल स्टोरी में मैं कहना यह चाहता हूं कि हाँ अगर मेरे पास ये मैकेनिज्म है तो अब हमको प्रोडक्ट फॉर्मेशन देखना है। तो rate of product formation which is product, क्योंकि P है इसका मतलब dP upon dt, इसका वैल्यू निकालना है। तो बहुत ईजी है, बहुत ईजी है। इन सबको अपन ने इसीलिए लिखा क्योंकि अब मुझे मान ली dP upon dt चाहिए, तो यहाँ पे कहीं भी dP upon dt नहीं है, दूसरे में भी नहीं है, तीसरे में है, बिल्कुल है, तो इसका वैल्यू लिख दो K2 into में ES, that's it. अब यहां पे जैसे अपन ने वैल्यू लिखा तो एक चीज अब मुझे और नजर आ रही है कि सर ये जो ES है ना यार, ES है, ये पहले स्टेप में तो प्रोडक्ट है, दूसरे में क्या है जी, रिएक्टेंट है। तो हाँ ये प्रोडक्ट भी है, रिएक्टेंट भी है, मतलब ये भैया इंटरमीडिएट है यार। और अगर इंटरमीडिएट है तो उसका कॉन्सेंट्रेशन अपन रेट के एक्सप्रेशन में नहीं लिखते हैं, इसको अपन हटाएंगे। क्यों नहीं लिखते हैं और हटाएंगे कैसे, इसकी स्टोरी अपन पिछले सेशन में भी या पिछले एक जो अपन ने टॉपिक डिस्कस किया था, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन वाली स्टोरी में भी अपन ने इसको डिस्कस किया था, ठीक है। तो फिलहाल के लिए क्योंकि ये इंटरमीडिएट है, ES is an intermediate. Intermediate क्या होता है? जो प्रोडक्ट में भी हो और रिएक्टेंट में भी हो। तो सिंस इसको ES क्या है, एक इंटरमीडिएट है, इसकी कॉन्सेंट्रेशन को मैं हटाऊंगा। कैसे हटाऊंगा? So by apply SSA, SSA apply करूंगा। अब SSA apply करूंगा तो उसके अकॉर्डिंग जो भी इंटरमीडिएट का कॉन्सेंट्रेशन होता है समय के साथ वो बदलता नहीं है, जीरो रहता है। अब इसका वैल्यू निकालूंगा DES upon DT। तो यहाँ पे एक तो ये आ रहा है, अगेन ये आ रहा है, अगेन ये आ रहा है, तो तीनों में ही वैल्यू आ रहा है, तो तीनों का वैल्यू लिख दो E into में S। Guys ये सारी बातें हमने पिछले सेशन में डिस्कस करी थी, उस पर सवाल भी किए थे, राइट ना। तो ये आ गया K1 ES, इस माइनस को इस साइड लेके जाऊंगा तो minus K minus 1 ES, again minus K2 ES, ठीक है। और इसका वैल्यू किसके बराबर है? जीरो के बराबर। इसको सॉल्व कर लेंगे। ये जो दोनों माइनस वाली टर्म है इसको इस साइड ले आ, ठीक है, या इसको और ढंग में बोलना चाहता है तो K1 ES minus K minus 1 ES minus K2 ES, simple लिख लिया। अब गाइज यहाँ पे एक चीज जो आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ पे एंजाइम जो है, इस एंजाइम में E का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसको अपन क्या लिखते हैं, E naught minus ES। मतलब ये कि अगर मैं टोटल एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन की बात करूं तो वो किसके बराबर होता है, free enzyme plus bounded enzyme, ठीक है। ये चीज आपको बस एक ध्यान रखनी है कि हाँ, इस मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग की जो भी टोटल कॉन्सेंट्रेशन एंजाइम का जो अपन यूज कर रहे हैं वो किसके बराबर होता है, फ्री एंजाइम कितना है उसमें और टोटल बाउंडेड कितना है सबस्ट्रेट के साथ, ठीक है। तो यहां से फ्री एंजाइम कितना है जी, E naught is equals to free enzyme, E से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, और बाउंडेड मतलब सबस्ट्रेट के साथ ES, bounded enzyme to substrate, ऐसा लिखूंगा। अब यहां से मुझे E का वैल्यू चाहिए तो E का वैल्यू क्या हो जाएगा जी, E naught minus ES निकाल लिया। अब इसका वैल्यू वहां सब्सटीट्यूट करूंगा, K1 E naught minus ES into में S minus K minus 1 ES minus K2, ठीक है। अब इसको जैसे मैं सॉल्व करूंगा तो यहां से अब मैं इसको मल्टीप्लाई करूंगा पहले तो अंदर चलो जी सॉल्व करो इसको। 0 is equals to K1 E naught, S का भी मल्टीप्लाई होगा, माइनस K1 ES into में S minus K minus 1 ES minus K2, ठीक है, that should be equal to 0। अब जो भी माइनस वाली टर्म है उसको इस साइड ले आएंगे, ठीक है, तो ये बनेगा क्या, K1 E naught S बराबर में K1 ES into में S plus K minus 1 ES plus K2 ES। Guys इसको सॉल्व करना ही पड़ेगा। मैं सॉल्व क्यों कर रहा हूं, क्योंकि इसके अंत में मैं एक रिलेशन लिखूंगा और यकीन मानो उस रिलेशन से 10 सवाल है नेट में, 10 सवाल है, मैं दिखाऊंगा गिनती के साथ, गिनती के साथ दिखाऊंगा, ठीक है, 10 सवाल है, ठीक है जी। तो मैंने सिंपल लिखा E naught S is equals to K1 ES plus K minus 1 ES plus K2 ES। Simple मैंने SSA लगाया, और हमको SSA लगाना क्यों है, क्योंकि अपन को ES का कॉन्सेंट्रेशन चाहिए। क्यों? क्योंकि ES एक इंटरमीडिएट है। अच्छा, तो इंटरमीडिएट है तो वो रेट एक्सप्रेशन में कॉन्सेंट्रेशन उसका आ रहा है, तो इंटरमीडिएट तो मुझे दिखता नहीं है ना रिएक्शन में। अबे या तो रिएक्टेंट होता है या प्रोडक्ट होता है, उसके बीच वाला तो हमें नहीं दिखता ना, तो नहीं दिखता तो उसकी टर्म में अपन रेट को एक्सप्रेस नहीं कर पाएंगे, तो इसीलिए हम उसको हटाएंगे बाय यूजिंग SSA। तो यहां से ES का वैल्यू निकालूंगा K1 E naught S upon, यहां से वैल्यू क्या आएगा, अपॉन में K1 S plus K minus 1 plus K2 is equals to ES। कुछ नहीं किया, यहां से सब में ES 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 है, सबको कॉमन ले लिया और बची हुई चीज को नीचे ले आया। So this is what equation number 1, this is what equation number second. Substitute second in first, that's it. पहले में सब्स्टिट्यूट कर दो तो dp upon dt क्या बनेगा जी, K2 already था, ES का कॉन्सेंट्रेशन क्या है ये K1 E naught S upon में K1 S plus K minus 1 plus K2। ये आपका एक फाइनल एक्सप्रेशन बनेगा किसका, रेट का, इन टर्म्स ऑफ एंजाइम की कॉन्सेंट्रेशन का, कि कितना अपन ने एंजाइम कॉन्सेंट्रेशन लिया था। तो ओवरऑल ये फाइनल तुम्हारा रेट बनेगा प्रोडक्ट फॉर्मेशन का किसी भी एंजाइम के मैकेनिज्म को फॉलो करते हुए, ठीक है। अब सवाल इसी एक एक्सप्रेशन के ओरिएंटेड है और सवाल कैसे आएंगे, तो आइए पहले तो इस फॉर्मूले को थोड़ा मॉडिफाई करना पड़ेगा, जो कि हम कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो dp upon में dt कितना है जी, K2 K1 E naught S upon में K1 S plus K minus 1 plus में K2।
ये आपका एक सिंपल सा रेट का एक्सप्रेशन आया है। इसको dp upon dt भी लिख सकते हो या रेट भी लिख सकते हो, एक ही बात है, ठीक है, एक ही बात है। अब इसमें मैं क्या करूंगा, तो इसको मैनिपुलेट करूंगा ताकि मेरे पास वो एक एक्सप्रेशन आए जिससे मैं सवाल कर पाऊं, ठीक है। तो मैं मैनिपुलेट करने के लिए क्या बोलूंगा, divide by K1 in both numerator and denominator. Simple, ऊपर वाली टर्म को भी K1 से डिवाइड कर दो, नीचे वाले को भी करो जी। देखो इसको अब मैं रेट लिख के चलूंगा, रेट ही आई, तो K1 K2 E naught into में S upon में K1, again upon K1S plus K minus 1 plus K2। इसको भी मैं सबको K1 से डिवाइड करूंगा। अरे एक ही बात है ना, अगर मैं सबको K1 लिख रहा हूं तो इसको अलग अलग लिखूंगा तो ऐसे भी लिख सकता हूं। अब इसको सॉल्व करो, देखो जी ये भी कैंसिल आउट, ये भी कैंसिल आउट, तो ओवरऑल बनेगा क्या, ऊपर बचेगा जी K2 E naught S upon में, नीचे क्या बचेगा, यहाँ पे S का कॉन्सेंट्रेशन है, सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन, प्लस यहाँ पे बचेगा जी K minus 1 plus K2 upon में K। तो यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। सिंपल अपन ने बोला ये जो रेट का एक्सप्रेशन है इसको मैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में K1 से डिवाइड करूंगा। K1 से डिवाइड किया तो ये कैंसिल आउट हो गया, सबको K1 से डिवाइड कर दिया तो ये कैंसिल आउट हो गया, बचेगा क्या, LCM K1 ही रहेगा, तो इसको एक साथ लिख दिया मैंने। अब ऐसा किया क्यों, तो ऐसा मैंने नहीं, ऐसे मिकेलिस ने किया था और इसने इस वाली चीज को खुद का कांस्टेंट का नाम दिया which is known as Km, जिसको अपन एक नाम देते हैं मिकेलिस कांस्टेंट, ठीक है। तो ये मिकेलिस कांस्टेंट किसके बराबर होता है, तो Km is equals to K minus 1 plus K2 upon में K1। Guys ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है जी, K minus 1 plus K2 upon में K1। अब सवाल में अगर मान लो मैं आपको K minus 1 दे दूं, K2 दे दूं, K1 दे दूं और पूछूं मिकेलिस कांस्टेंट बताओ जी, तो आप बता सकते हो, इजीली बता सकते हो ना यार। तो यही सवाल है, बस यही सवाल है, राइट ना। तो एक तो यहां से अपन ने Km का वैल्यू देखा, दूसरा अब इस पूरी चीज को मैं Km से रिप्लेस कर सकता हूं, तो अब जो रेट का एक्सप्रेशन बनेगा वो क्या बनेगा जी, ऊपर है जी K2 E naught S, divide में है जी S का कॉन्सेंट्रेशन प्लस में Km। Km क्या है जी, मिकेलिस कांस्टेंट। तो ये आपका एक रेट एक्सप्रेशन बनेगा जो कि आपको याद रखना है डेफिनेटली, ये भी आपको याद रखना है, याद रखना है जी, याद रखना है।
और ये भी आपको याद रखना है। अगर मैं मिकेलिस कांस्टेंट को अंग्रेजी में डिफाइन करूं तो मैं कैसे कर सकता हूं? तो याद करो अपन ने मैकेनिज्म क्या पढ़ा है कि सर जो एंजाइम है वो सबस्ट्रेट के साथ इंटरेक्ट करेगा या रिएक्ट करके पहले तो एक एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनाएगा, फिर वो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स टूट के प्रोडक्ट में जाएगा और एक एंजाइम को फिर से वो रीजनरेट हो जाएगा। तो यहां पे अगर मैं बात करता हूं मिकेलिस कांस्टेंट की, तो ध्यान से देखना K-1 plus में K2, इसका मतलब K-1 क्या है? तो जो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना है वो तेरा वापस टूट के क्या बन रहा है, enzyme plus substrate, enzyme plus substrate बन रहा है, मतलब रिवर्स जा रही है रिएक्शन। अगेन जो K2 है, K2 भी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, जो एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स है वो टूट रहा है। तो ओवरऑल मतलब ये है कि सर अगर आप K-1 वाला रेट देखते हो, रेट कांस्टेंट, तो ये भी टूटने को ही रिप्रेजेंट कर रहा है कि एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स टूट रहा है। अगेन अगर आप कहते हो ES K2 rate constant से, तो ये भी कहीं ना कहीं टूटना, ES का टूटना ही रिप्रेजेंट कर रहा है। अबे टूट के प्रोडक्ट और एंजाइम बन रहे हैं ना यार, तो ये भी टूटना ही रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ओवरऑल क्या है, ऊपर वाली दोनों चीज क्या है, जो रेट ऑफ डीकंपोजिशन किसका, ऑफ एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स, इसका डिकम्पोजिशन देख रहे हैं। और अगेन K1 क्या है, K1 है जी फॉर्मेशन, कि कितना वो बन रहा है। K1 क्या है कि कितना वो बन रहा है, ES form हो रहा है, that is rate of formation of ES। तो इसी को अपन मैथमेटिकल टर्म में नीचे लिखा हुआ है और इसी को अपन अगर लैंग्वेज की टर्म में लिखें तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। So this is what Michaelis constant, और ये आपका रेट एक्सप्रेशन बनता है फॉर enzyme catalysis mechanism, ठीक है। अब इससे सवाल कैसे आएंगे, राइट ना? तो हमने जो रेट का एक्सप्रेशन अभी डिराइव किया था उसको याद रखना है, that is what K2, ध्यान सुनना, K2 E naught S upon में S plus में K। ये आपको याद रखना है गाइज, ये याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। यहाँ पे Km का वैल्यू क्या है, इसको भी आपको याद रखना है, K-1 K2 upon में K1। Sir याद तो रखना है, आप बोल रहे हो इनको याद रख लेंगे, यार ये याद क्यों रखना है मैं ये भी बताऊंगा, मैं ये भी बताऊंगा कि इसको याद क्यों रखना है, क्योंकि सवाल है भैया, सवाल है जी, हाँ बिल्कुल सवाल भी करेंगे, पहले कुछ कुछ बातें अपन बोल रहे हैं। तो एक तो ये भी याद रखना है आपको, ये भी याद रखना है। इसको कहता क्या हूं, मिकेलिस कांस्टेंट।
अब इसी में अगर मैं इस रेट वाले एक्सप्रेशन का इस्तेमाल करूं, रेट वाले जो अपने पास फाइनल एक्सप्रेशन बना इसका इस्तेमाल करूं, तो यहां से मुझे दो ग्राफ बनाने हैं, कौन कौन से, और उन्हीं दोनों ग्राफ को मैं कुछ कुछ नाम दूंगा जो शायद आपने सुने होंगे। तो पहला ग्राफ मैं बनाऊंगा रेट वर्सेस सबस्ट्रेट कंसंट्रेशन, और दूसरा मैं बनाऊंगा 1 by rate versus 1 by substrate concentration. कुछ नहीं किया, रेट और कॉन्सेंट्रेशन का ग्राफ बनेगा, पहले रेट वर्सेस सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन, दूसरा 1 by rate versus 1 by substrate concentration. अब ये दोनों ग्राफ हैं, तो सर ये दोनों ग्राफ को कहेंगे क्या क्या, तो इनके एक एक नाम है यार, और वो नाम ही सवाल में मेंशन करता है। पहले वाले का नाम है मिकेलिस मेंटेन प्लॉट, जो किसके बीच में है, rate versus concentration of substrate. Whereas अगर मैं 1 upon rate versus 1 upon substrate concentration की बात करता हूं तो इसको अपन कहते हैं लाइन वीवर प्लॉट। ठीक है, इसको अपन हम कहते हैं लाइन वीवर प्लॉट। तो ये दोनों ग्राफ बनाऊंगा, फिर उन दोनों ग्राफ के बेसिस पे ही सवाल कैसे आते हैं उन बातों को हम डिस्कस करना शुरू करेंगे। तो आइए सबसे पहले तो हम बनाते हैं जी पहला ग्राफ मिकेलिस मेंटन प्लॉट। आप सारी बातें आराम से सुनते जाइए, मैं हर एक बात आपको सवाल में दिखाऊंगा, हर एक बात, ठीक है। मिकेलिस मेंटे प्लॉट, तो कहीं ना कहीं सर हाँ ये plot rate versus substrate concentration का है, तो वो रेट वर्सेस सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन का ग्राफ बनेगा किसके बेसिस पे, तो रेट का एक्सप्रेशन अपन ने लिखा K2 E0 S upon में Km plus में S। तो ये हमने एक रेट का एक्सप्रेशन लिखा जो हमने डिराइव किया। अगेन इसमें रेट भी आ रहा है और S भी आ रहा है, सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन भी आ रहा है, तो अब इसी के बेसिस पे ग्राफ बनेगा। अब ग्राफ बनेगा तो सबसे पहले तो भैया ग्राफ बनाना है, तो ग्राफ में लाइनें खींच दो। लो जी, ये हमने दो एक्सिस बना दी, जिसमें एक में हमने लिख दिया जी रेट और एक में हमने लिख दिया जी कॉन्सेंट्रेशन, किसका, सबस्ट्रेट का, और स्पेसिफिकली लिख देते हैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। ठीक है, अब इसका ग्राफ कैसे बनेगा, तो हम ग्राफ कहीं ना कहीं सबस्ट्रेट और रेट के बेसिस पे बना रहे हैं। तो मान लो जो सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन है वो इस तरफ बढ़ रहा है, अब इस तरफ बढ़ रहा है ना, ये मैक्सिमम होगा ये मिनिमम होगा। तो जब सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है तो let suppose पहला केस, तीन केस में ये ग्राफ अपन समझेंगे। केस फर्स्ट, इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से आता है, ये कुछ इसका ग्राफ आता है। अब सर ये ग्राफ जो आया है इसका मतलब क्या है, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या है, इसी बात को मैं बताना शुरू कर रहा हूं। तो मान लो केस वन, जब मैं कहता हूं हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट, अरे ऑब्वियसली ना यार सबस्ट्रेट का ही कॉन्सेंट्रेशन वर्सेस ग्राफ बना रहा हूं तो इस तरफ हाई है, फिर देखूंगा जी जब लो है, और जब मैं कहता हूं वेरी लो है, या यूं कह ले सिंपली जब हाई है लो है तो क्या वेरिएशन होगा इसका। ठीक है, दो केस पढ़ूंगा। पहला क्या है जी, high concentration of S, substrate का जब हाई कॉन्सेंट्रेशन है तो हाँ सर अगर इसका हाई कॉन्सेंट्रेशन है तो इस कंडीशन पे अगर आपको रेट का वेरिएशन देखना है तो हाँ कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट और रेट तो इस एक्सप्रेशन से रिलेट करते हैं, और उसमें भी अगर आप हाई कॉन्सेंट्रेशन की बात करोगे तो जैसे ही आपने हाई बोला ना तो मुझे अब नीचे एडिशन में दिख रहा है। तो हमेशा गाइस एक बात ध्यान रखना, जब भी अपन किसी चीज को नेग्लेक्ट करते हैं ना किसी के रिस्पेक्ट में, तो वो हमेशा एडिशन या सब्ट्रैक्शन में किया जाता है, मल्टीप्लाई में उसको नेग्लेक्ट नहीं किया जाता। बात समझ रहे हो ना? अगर मैं कहता हूं कि इतने हैं जी माइनस में 1, तो ये ओवरऑल कितना ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं जी सेम ही रहेगा, ठीक है, या प्लस में होगा, मल्टीप्लाई में हम ऐसा नहीं कहते हैं। तो हाँ अगर मैं ओवरऑल स्टोरी कहूं तो अगर हाई कॉन्सेंट्रेशन एस का है तो नीचे मुझे क्या दिख रहा है सर, सबस्ट्रेट का अगर हाई कॉन्सेंट्रेशन है तो अब इसका वैल्यू बहुत ज्यादा है यार Km से, और अगर Km से इसका वैल्यू ज्यादा है तो ऊपर वाला एक्सप्रेशन कैसे नजर आएगा हमको, so rate becomes K2 E naught S upon में S। तो हम इसको नेग्लेक्ट कर देंगे, और नेग्लेक्ट करेंगे तो ये चीज हट जाएगी, ये बचेगा, और जैसे ही ये बचा तो अब तुझे पता है इसको जब मैं कैंसिल आउट कर दूंगा तो रेट मुझे कैसा नजर आएगा, K2 E naught। और इसको लिखना भी चाहता है तो S की पावर 0 लिख लो। अबे किसी की भी पावर 0 लिखूंगा तो 1 ही है ना यार, तो या तो इसको काट के लिख लो या अगर लिखना है तो S की पावर 0 लिख लो, एक ही बात है। अब S की पावर 0 सर लिखना ही क्यों, ऐसा लिखना क्यों है, क्योंकि अब यहां से सवाल ऐसा भी आ सकता है कि जब मैं हाई कॉन्सेंट्रेशन, जब मैं मिकेलिस मेंटे प्लॉट बनाता हूं और उसमें भी मैं रेट का जब मैं वेरिएशन देखता हूं हाई कॉन्सेंट्रेशन पे, तो हाई कॉन्सेंट्रेशन पे जो भी मैं रेट का वेरिएशन देखता हूं तो उस कंडीशन पे बताओ सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में क्या ऑर्डर होगा। सवाल समझ आया? मिकेलिस मेंटे प्लॉट में जब मैं रेट और सबस्ट्रेट का ग्राफ बनाता हूं तो उसमें अगर मैं हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट की बात करता हूं, उस केस की बात करता हूं, तो उसमें बता सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या होगा, 0 होगा। एंजाइम के रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या होगा, 1 होगा, राइट ना। तो यहां पे अपन बोलेंगे 0 order with respect to substrate.
इंपॉर्टेंट है गाइस, इंपॉर्टेंट है ये, है ना, ध्यान रखनी है सारी बातें। ये क्या है? First order with respect to enzyme. तो कहीं ना कहीं ये चीज हमने कहां देखी? मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन पे। तो मैक्सिमम कॉन्सेंट्रेशन मतलब हाई वैल्यू ऑफ एस। तो इसमें जब मैं ग्राफ देख रहा हूं तो ग्राफ कुछ इस प्रकार से आ रहा है, जो कि सही भी है, जो कि सही भी है। क्यों कांस्टेंट ही रहेगा? क्यों? क्योंकि तुझे पता है कि अगर मान ले मैं कोई भी जीरो ऑर्डर की रिएक्शन लिखता हूं तो मैं इसमें लिखूंगा minus d A upon d t is equals to K concentration of A की पावर जीरो। तो ये रेट हो गया और कॉन्सेंट्रेशन की पावर जीरो मतलब वन। तो कहीं ना कहीं जब भी मैं जीरो ऑर्डर की बात करता हूं तो उसमें जो रेट है ना वो कॉन्सेंट्रेशन के साथ वेरी नहीं करता, वो स्थिर रहता है, वो कांस्टेंट रहता है। Which means कि सर अगर हाई कॉन्सेंट्रेशन देख रहे हो सबस्ट्रेट का तो उस पे सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में ऑर्डर जीरो है, और अगर ऑर्डर जीरो है तो रेट इसीलिए वो कांस्टेंट ग्राफ आ रहा है। तो हाई कॉन्सेंट्रेशन पे ग्राफ कांस्टेंट ही रहेगा, मतलब जितना रेट का वैल्यू है ये इतना ही रहेगा, कितना भी हाई कर ले सेम ही रहेगा, कांस्टेंट ही रहेगा, क्योंकि हाई कॉन्सेंट्रेशन पे वो जीरो ऑर्डर एक्ट कर रहा है। तो जितना है अब इतना ही रहेगा अंत तक। तो इसी वैल्यू को हम कहते हैं कि हाँ यार मैक्सिमम इतना होना चाहिए, इतना हो गया, इसके बाद तो बढ़ेगा ही नहीं ना, कांस्टेंट रहेगा। तो इसी को अपन कहते हैं R max, rate maximum, right ना, आर मैक्स कहते हैं। अब ये आर मैक्स का वैल्यू क्या है, तो यहां पे आप बोल सकते हो सर ये जीरो ऑर्डर है, और जीरो ऑर्डर है तो हमने जब रेट का एक्सप्रेशन लिखा और रेट वाली वैल्यू लिखी, तो रेट की वैल्यू में जब मैंने हाई कॉन्सेंट्रेशन पे इसका सॉल्यूशन किया तो मुझे क्या नजर आ रहा है, K2 E0, या S की पावर जीरो लिख भी सकते हो नहीं भी लिख सकते। तो सिंपल अपन इसको कहेंगे रेट कितना आ रहा है जी, K2 E0। और ये रेट कौन सा रेट होगा, मैक्सिमम वाला। गाइस पहली चीज जो मैंने आपको सिखाई ये बहुत इंपॉर्टेंट, सवाल में कहेगा कैलकुलेट are max, mention करेगा जरूर मिकेलिस मेंटे प्लॉट और उसमें कहेगा calculate R max, maximum rate, या यूं कह ले मैक्सिमम रेट जब होगा तो सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में ऑर्डर क्या होगा, जीरो। तो कुछ भी सवाल पूछ सकता है इस पूरी स्लाइड में, ठीक है। तो हाँ पहली चीज तो हमने ये देखी। दूसरा ये तो हुआ जी केस वन, ये तो हुआ जी केस वन। अब हम देखते हैं केस टू।
Case two, case two क्या है? तो सर हाँ, जब कॉन्सेंट्रेशन कम होगा यार, लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एस। पहले तो अपन ने हाई कॉन्सेंट्रेशन देखा, अब अगर मैं कहता हूं लो कॉन्सेंट्रेशन, तो लो कॉन्सेंट्रेशन हम एस का ही कॉन्सेंट्रेशन क्यों देख रहे हैं, हम एस का ही कॉन्सेंट्रेशन क्यों देख रहे हैं? क्योंकि भैया हमें ग्राफ ही उसके बीच में बनाना है ना, हमें रेट वर्सेस सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन का ही ग्राफ बनाना है, इसी ग्राफ को ही हम कहते हैं मिकेलिस मेंटे प्लॉट। ठीक है, तो मैंने कहा जी लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट, जब सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन लो होगा, लो होगा तो क्या होगा, आइए मैं देखता हूं जी। तो लो होगा तो इसका वैल्यू अब कम होगा, और इसका वैल्यू कम होगा तो Km का ज्यादा होगा। तो अब Km neglect नहीं होगा, उसके रिस्पेक्ट में S neglect हो जाएगा। तो रेट का एक्सप्रेशन कैसे दिखेगा मुझे, K2 E naught S upon में Km, right ना, that is what the expression. तो इसमें जो आपको ध्यान देना है कि हाँ इसमें रेट और सबस्ट्रेट का रिलेशन होगा, क्योंकि इसमें रेट सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में, या यूं कह ले कि जब भी मैं सबस्ट्रेट का ऑर्डर देखता हूं इस एक्सप्रेशन में तो वो कितना है जी, 1 है, 1 ऑर्डर 1 है। ऑर्डर क्या है जी, 1 है। पिछले में क्या था 0, यहां पे ऑर्डर क्या है जी 1। अगेन एंजाइम के रिस्पेक्ट में कितना है जी 1। तो ओवरऑल कहानी का मतलब यह है कि हाँ लो कॉन्सेंट्रेशन पे इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से वेरी करेगा जो कि फर्स्ट ऑर्डर के लिए होता है। तो हाँ यहां पे अपन ने दूसरा केस पढ़ा, और इस पे भी सवाल ऐसे आ सकता है कि सवाल ऐसे आएगा कि मान ले अगर मैं मिकेलिस मेंटे प्लॉट बना रहा हूं तो उसमें जब मैं rate versus concentration of substrate का ग्राफ बनाऊंगा और हाई कॉन्सेंट्रेशन लूंगा तो जीरो ऑर्डर है सबस्ट्रेट के रिस्पेक्ट में, अगर मैं लो कॉन्सेंट्रेशन लूंगा तो वो भैया फर्स्ट ऑर्डर है सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन के रिस्पेक्ट में। ठीक है, तो ये दोनों केस आपको ध्यान रखने। अगेन तीसरा केस थर्ड, अभी मैं लास्ट में लिख दूंगा आपको क्या क्या ध्यान रखना है, फिर अपन सवाल करने शुरू करेंगे। फिलहाल के लिए चल रही है सारी बातें कि सारी बातें जो मैं लिखूंगा लास्ट में जिसके बेसिस पे सवाल होंगे वो आती कहां से है, उसकी स्टोरी चल रही है। ठीक है, तो मैंने कहा केस थर्ड, केस थर्ड क्या है, जब सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन किसके बराबर है जी, Km के बराबर। मान ले तीसरा केस अपन ने बोला कि पहले तो हमने बोला कि ये बड़ा है, फिर हमने कहा ये छोटा है इसके रिस्पेक्ट में, फिर जब हमने कहा तीनों दोनों बराबर है, जब दोनों बराबर है तो रेट का एक्सप्रेशन कैसे नजर आएगा, ध्यान सुनना। तो K2 E naught S as it is रहेगा, दोनों बराबर हैं मतलब मैं इसको Km को S भी लिख सकता हूं, तो S already था, इसको भी मैं S लिख सकता हूं, तो ये आ जाएगा जी K2 E naught S upon में 2S। अब ये S से S cancel out हो गया, बचेगा क्या, K2 E naught by 2। और ध्यान सुनना, हमने अभी जब भी K2 E naught बोला तो उसको अपन ने क्या नाम दिया, R max, which means कि सर हाँ यहां भी K2 E naught है तो इसको हम क्या बोलेंगे, R max by.
तो जितना भी are max है उसका हाफ कब होता है सर? उसका हाफ तब होगा जब जो भी कॉन्सेंट्रेशन सबस्ट्रेट का किसके बराबर हो जाए, मिकेलिस कांस्टेंट के बराबर। अबे जब S equal to M बोला हमने, उसी पे तो उसका rate R max by 2 हुआ, R max by 2 इसी पॉइंट पे हुआ ना जब हमने S is equal to K M बोला। तो ये पूरी की पूरी कहानी आपको ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है। सवाल इससे भी है, सवाल इससे भी है कि मान ले अगर मैं आपसे कहता हूं कि कोई are max जो हाफ हो रहा है इतने वैल्यू पे या इतने कॉन्सेंट्रेशन पे, मान ले मैंने कोई एक्स कॉन्सेंट्रेशन लिया सबस्ट्रेट का, जस्ट बता रहा हूं, सारी बातें सवाल से भी करेंगे। हमने कोई सबस्ट्रेट लिया, उसका एक्स कॉन्सेंट्रेशन लिया, हमें नहीं पता कितना है, और उस कॉन्सेंट्रेशन पे एक्स पे जो are max का वैल्यू है वो हाफ है, तो बताओ मिकेलिस कांस्टेंट कितना होगा। अरे सवाल समझे ना, मैंने सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन एक्स बोला, अब मैंने कहा जी are max उस कॉन्सेंट्रेशन पे कितना हो जा रहा है, हाफ हो जा रहा है, तो बता मिकेलिस कांस्टेंट Km का वैल्यू कितना है। तो तुझे मैंने अभी बताया कि जब भी are max half होगा तो वो जिस भी कॉन्सेंट्रेशन पे होगा वही कॉन्सेंट्रेशन का वैल्यू कहीं ना कहीं Km का वैल्यू है। बोलो जी, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, सवाल में दिखाऊंगा जी, ठीक है, सवाल में दिखाऊंगा ये बातें, ठीक है। चलिए जी, तो ये दो बातें जी जो आपको ध्यान रखनी है, एक तो case 1, case second and case third, ठीक है। अभी लास्ट में लिखूंगा इसका समरी पूरा, ठीक है। तो ये तो हो गया जी पहला प्लॉट, मिकेलिस मेंटे प्लॉट। इसमें आपको याद क्या क्या रखना है, आइए मैं लिखता हूं। पहला इसका रेट एक्सप्रेशन, रेट एक्सप्रेशन क्या है, K2 E naught S upon में S plus में Km, where Km is known as Michaelis constant. तो सवाल में ऐसे ही आएगा, कैलकुलेट मिकेलिस कांस्टेंट, जिसका मतलब क्या के, और इसका वैल्यू क्या होता है K minus 1 plus K2 upon में K1। तो पहली चीज आपको ये ध्यान रखनी है, दूसरी ये ध्यान रखनी है, अगेन तीसरी। तो यहां से आपको तीन केस पढ़ने हैं। जब भी तुम rate versus concentration of substrate का ग्राफ बनाओगे तो इसमें पहला केस, केस 1, जब भी हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एस होगा तो उस केस में जीरो ऑर्डर होगा with respect to substrate concentration, और वहां से जो are max का वैल्यू आएगा which is K2 E naught। ये दोनों ध्यान रखनी है आपको बातें। अगेन केस सेकेंड केस में क्या है जी, जब वो कहेगा लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एस, तो लो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एस में हम कहेंगे जी जीरो ऑर्डर नहीं है, इसमें वो हो जाएगा first order, first order with respect to substrate concentration, ठीक है जी। अगेन केस थर्ड, जब Km S के बराबर है, तो जब ऐसा होगा तो जो आर मैक्स होगा ना वो कितना हो जाएगा जी, हाफ, यूं कह ले रेट कितना हो जाएगा जी, आर मैक्स बाय, इसको और कैसे बोल सकता है, K2 E naught by. अब गाइज इतना आपको पता होना चाहिए, मान ले मैंने आर मैक्स बाय 2 लिखा तो आर मैक्स क्या है, आर मैक्स मैंने अभी लिखा, आर मैक्स यहाँ पे लिखा मैंने, आर मैक्स कितना है K2 E naught, तो अगर मैं आर मैक्स बाय 2 लिख रहा हूं तो K2 E naught by 2 भी लिख सकता हूं यार। अब यहां पे ई नॉट क्या है, एंजाइम का इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, ध्यान रखना ये बातें, K2 भी मेंशन होगा। ई नॉट क्या है, एंजाइम का इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन, S क्या है जी, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट, Km क्या है, मिकेलिस कांस्टेंट। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है जी। ये सारी बातें मैं यहां लिख भी देता हूं, ठीक है, भूलनी नहीं है जी, सवाल करेंगे इससे। Km क्या है जी, मिकेलिस कांस्टेंट। दूसरा ई नॉट क्या है, initial concentration of enzyme. And again अगर मैं बात करता हूं S क्या है जी, S है जी concentration of substrate, right guys. तो ये ओवरऑल पूरी की पूरी स्टोरी है किसके बारे में, पहला जो अपन ने प्लॉट बनाया मिकेलिस प्लॉट का, ठीक है। ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है, क्यों ध्यान रखनी है मैं सवाल दिखाऊंगा, ठीक है। दूसरा जो हमें ग्राफ बनाना था वो किसके बीच में था, that is 1 upon R versus 1 upon S। इसी को अपन ने नाम दिया था लाइन वीवर प्लॉट, ठीक है। तो आइए इस लाइन वीवर प्लॉट को पढ़ते हैं, बहुत आसान है, बहुत सिंपल है, ठीक है। ये सारी बातें और क्लियर होंगी जब हम सवाल करेंगे, ठीक है। तो दूसरा क्या है जी, line weaver plot. Line Weaver, इसको पूरा नाम कहते हैं लाइन वीवर बर्क प्लॉट। अब इसमें भी कहीं ना कहीं हम वही चीज करेंगे, वही चीज करेंगे मतलब यूज तो रेट एक्सप्रेशन तो वही है। रेट एक्सप्रेशन क्या है, K2 E naught S upon में S plus में Km।
सर ये आता कहां से है, उसकी स्टोरी मैं अभी सिखा के आया हूं तुझे कि हाँ अपने पास कोई मैकेनिज्म होता है जो मिकेलिस कांस्टेंट या यूं कह ले मिकेलिस मेंटे मैकेनिज्म कहलाता है। इसी मैकेनिज्म के आधार पे जब हम इसको सॉल्व करते हैं, इसका कॉन्सेंट्रेशन निकालते हैं ES का, उसको सब्स्टिट्यूट करते हैं, तो हमें ये फाइनल रिजल्ट मिलता है। इसी के बेसिस पे फिर हम इसको मैनिपुलेट करते हैं, डिवाइडेड बाय K1 करते हैं न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से, फिर ये अपने पास एक्सप्रेशन आता है और उसमें ये वाली वैल्यू क्या होती है, मिकेलिस कांस्टेंट। तो यहां पे ये जो फाइनल एक्सप्रेशन बना जो हमें याद रखना है वो ये है। अब इसी के बेसिस पे हमने कहा दो ग्राफ बनेंगे। पहला ग्राफ तो हमने बना दिया जी मिकेलिस मेंटे प्लॉट, दूसरा है जी लाइन वीवर प्लॉट जो कि 1 upon rate versus 1 upon substrate concentration के बीच में है। तो ये भी कहीं ना कहीं इसी एक रिलेशन से बनेगा, बट यहां पे आपको ध्यान रखना है हमें बनाना किसके बीच में, 1 upon rate, 1 upon rate versus 1 upon substrate concentration. तो यहां पे तो क्योंकि रेट है तो 1 अपॉन करने के लिए इसको इन्वर्स कर दे, तो 1 अपॉन रेट, रेट को मैं अब मैं आर लिखूंगा, इसको उल्टा कर दे, एस प्लस में Km upon में K2 E naught S, that's it. अब इसको सेपरेट करो कैसे, 1 upon R is equals to S, इस एस को इस पूरे से डिवाइड कर सकता हूँ K2 E naught S, पक्का ऐसा कर सकता हूँ, प्लस Km इसको पूरे से डिवाइड कर सकता हूँ K2 E naught S। अरे यार एलसीएम लूंगा तो सेम बन जाएगा ना यार, इसका एलसीएम लूंगा तो सेम बन जाएगा, तो ऐसा भी लिख सकता हूँ इसको। अब ऐसा क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि इसी के बेसिस पे मैं ग्राफ बना पाऊंगा। तो मैंने इसको कैंसिल आउट किया, तो 1 अपॉन रेट क्या है, 1 upon K2 E naught plus Km upon K2 E naught into में S। अब यहां से मुझे एक चीज नजर आ रही है और शायद तुम्हें भी आनी चाहिए वो, कि सर यहां पे y है, ये c है, प्लस mx है। क्यों? क्योंकि हमें तो 1 अपॉन r चाहिए y axis में, x चाहिए जी, ये 1 अपॉन होगा, 1 अपॉन होगा, 1 अपॉन सबस्ट्रेट x पे चाहिए, तो ये स्लोप हो गया, ये इंटरसेप्ट हो गया। अगर आप बना दो, बोलो जी। तो अब इसको मैं थोड़ा और ढंग से लिखूंगा। तो यहाँ पे अपने पास y value क्या है, y is what, 1 upon r। Guys important है, y intercept क्या है, 1 upon r। Again sorry, y का एक्सिस, y coordinate पे 1 अपॉन r है। C क्या है, इंटरसेप्ट, इसका वैल्यू कितना है, 1 upon K2 E naught. Again slope की बात करता हूं तो किसके बराबर है जी, Km upon में K2 E naught. Guys यही ध्यान रखना है आपको, सवाल यही आएगा, वो स्लोप दे देगा सवाल में, इंटरसेप्ट दे देगा, पूछेगा K2 बताओ, Km बताओ, R max बताओ, तो यही सब सवाल है। तो हमने सारे ग्राफ को पहले तो स्ट्रेट लाइन इक्वेशन से कंपेयर किया, y is equals to c plus में mx, और वहां से फिर हमने ये ऑब्जर्वेशंस को निकाला।
और इन्हीं ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पर मैं ग्राफ बना दूंगा। ध्यान सुनना, तो ग्राफ कैसे बनेगा सर? इस पे वाई एक्सिस में 1/r ले लिया, एक्स एक्सिस में 1/s ले लिया। इंटरसेप्ट कितना है, वो चीज होती है, पहली बात तो इंटरसेप्ट वो चीज होती है जो वाई एक्सिस पे कट करे। तो यहाँ पे वैल्यू कितना है जी, 1/k2 E naught, तो ये वाई एक्सिस पे कट कर रही है। और यहां से ग्राफ खींच दो तो वो तुम्हारा स्ट्रेट लाइन आएगा, और इसका स्लोप क्या होगा जी, Km upon में that is what K2 E naught, और इसका इंटरसेप्ट क्या होगा जी, K2 E naught, 1/k2 E naught। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, यहां पे जो भी हमने लिखा 1/k2 E naught, अभी जस्ट मैंने आपको बताया कि जब भी K2 E naught एक साथ होगा, इसको मैं R max भी लिख सकता हूं। बोलो जी, अगेन यहां भी मैं लिख सकता हूं जी Km upon में R max, ठीक है। तो सवाल कैसे आएगा, वो या तो नाम बोलेगा Lineweaver plot, Michaelis Menten plot, या फिर वो कहेगा रेट वर्सेस एस। तो तुझे पता होना चाहिए मिकेलिस मेंटे की बात चल रही है, 1 by rate versus 1 by S का ग्राफ है, तो लाइन वीवर की स्टोरी चल रही है। बोलो जी। अब इस पूरी कहानी में मैं एक फाइनल स्लाइड बना दे रहा हूं, फाइनल स्लाइड है ये, फाइनल स्लाइड ही आपको ध्यान रखनी है, और इसके बाद हम फिर सवाल करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो पहला है जी, ऊपर हेडिंग डाल लो, enzyme catalysis. इस enzyme catalysis में भी हम किसकी बात करेंगे, इस enzyme catalysis में भी हम दो हिस्सों में बात करेंगे, एक तो मिकेलिस मेंटे की स्टोरी में, और उसको जब अपन ने सॉल्व किया था एक रेट का एक्सप्रेशन आया अपने पास, इसको ध्यान रखना है आपको, K2 E naught S upon में S plus में Km, पक्की बात। अब गाइज मैंने अभी आपको सिखाया K2 E naught को ही मैं R max भी लिख सकता हूं, तो R max लिख सकता हूं इसको, तो इसको मैं अब इस प्रकार से भी रिप्रेजेंट कर सकता हूं। तो ये तो तुम्हारा एक एक्सप्रेशन बन गया रेट का, पहली बात तो ये ध्यान रखनी है आपको। दूसरा, यहां पे जो Km है इसका वैल्यू कितना है जी, K minus 1 plus K2 upon में K1। तो सवाल ऐसे भी पूछ सकता है, वो Km दे देगा, K minus 1 K2, पूछेगा K1 बताओ कितना है। अरे बात समझ रहे हो ना, तो सवाल इन्हीं के बेसिस पे आएगा, ठीक है। तो एक चीज तो तुम्हें ये ध्यान में रखनी है। दूसरा, इसी में अगर मैं स्पेसिफिकली बात करता हूं मिकेलिस मेंटन प्लॉट की, तो उस मिकेलिस मेंटन प्लॉट में पहली बात तो आपको यही पता है कि सर जो रेट है उस रेट के वर्सेस कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट का ग्राफ बनाता है। ठीक है जी, पक्की बात। और ये ग्राफ बनता कैसे है, तो इस एक्सप्रेशन का यूज करके। इसमें तीन केस है। पहला केस है हाई कॉन्सेंट्रेशन, पहले तो रेट का एक्सप्रेशन लिख ले, K2 E naught S upon में S plus में Km, ये है जी। यहां पे सबसे पहले तो इस पूरी स्टोरी में केस वन है, पहला केस है जब हाई कॉन्सेंट्रेशन है। हाई कॉन्सेंट्रेशन है तो रेट क्या होगा जी, K2 E naught S की पावर 0, और इसी को कहते हैं हम maximum rate, which is R max is equals to K2 E naught। पहली बात ये ध्यान रखनी। और दूसरा क्या है जी, zero order with respect to substrate। दो बातें ये ध्यान रखनी। अगेन केस अगर मैं बात करता हूं सेकेंड की, that is low concentration. तो जब मैं लो कॉन्सेंट्रेशन की बात करता हूं तो यहां पे जो रेट का एक्सप्रेशन आएगा, जो हमने अभी सॉल्व भी किया इसको, K2 E naught S upon में K। तो यहां पे जो ध्यान रखना वो ये है कि फर्स्ट ऑर्डर है सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन, राइट। ये क्या है जी, फर्स्ट ऑर्डर है with respect to substrate concentration. Again तीसरा केस, जब Km ही S concentration के बराबर है तो इसमें जो रेट हो जाता है वो R max by 2 कहलाता है। इसी का उल्टा, जब मैं कह दूं किसी का भी रेट मैक्सिमम के हाफ हो चुका है तो उसमें लेट सपोज कॉन्सेंट्रेशन मैं सबस्ट्रेट का दे दूं, तो मान ले मैंने सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन दे दिया और बोल दिया उस कॉन्सेंट्रेशन पे रेट क्या है, मैक्सिमम के हाफ है, तो बता मिकेलिस कांस्टेंट कितना होगा, Km कितना होगा। तो ये हाफ तभी होता है जब सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन Km के बराबर होगा। ठीक है, तो ये तीनों केस आपको पता होने चाहिए, तीनों बातें आपको पता होनी चाहिए जो कि मैं अभी अभी जस्ट बता के आया हूं आपको। ठीक है, अगेन इसके अलावा दूसरा जो हमने प्लॉट पढ़ा है that is what, Lineweaver Burk plot. इस प्लॉट में पहली चीज जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि सर ये plot 1 by rate versus 1 by substrate concentration के हैं। अगेन इसी में जो 1 बाय रेट का एक्सप्रेशन बनता है वो कैसे बनता है जी, 1 upon K2 E naught plus K m upon में K2 E naught into में 1 बाई S। ये कैसा बनता है, तो पहले अपन इसको रेसिप्रोकल में लेके चलते हैं, फिर इसको रीअरेंज करते हैं तो एक्सप्रेशन बनता है। मैंने अभी जस्ट पीछे इसको करके दिखाया। तो इसमें क्या क्या ध्यान रखना है, तो इसमें पहली बात तो आपको स्लोप पता होना चाहिए। स्लोप क्या होगा जी, ये पूरी चीज स्लोप होगी Km upon में K2 E naught, इसी को मैं लिख सकता हूं Km upon में R max. Again intercept की बात करता हूं तो इंटरसेप्ट क्या होगा जी, तो इंटरसेप्ट जो कट करता है which is 1 upon K2 E naught, जिसको हम लिख सकते हैं 1 अपॉन में are max. अबे K2 E naught को मैं are max लिख सकता हूं ना यार, तो इसीलिए मैं are max की टर्म में लिखा। और इसका जो ग्राफ बनता है वो कुछ इस प्रकार से बनता है। ये होता है जी 1 अपॉन are max और ये होता है जी slope which is Km upon में are max. ये होता है जी 1 बाय are, ये होता है जी 1 बाय सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन। तो ओवरऑल इस पूरी कहानी में एक बार आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले सकते हो। इस पूरी कहानी में हमें यही सारी बातें याद रखनी है। क्यों क्यों भैया, क्यों यही क्यों याद रखनी है और इनमें ऐसा क्या है? तो इनके बेसिस पे ही जितने भी सवाल हैं जो नेट में पूछे गए हैं वो होंगे। ठीक है, आइए मैं एक एक करके अब आपको प्रीवियस ईयर सवाल करवाने शुरू करता हूं। ध्यान से सुनना गाइस, ठीक है, सारे बच्चे खुद ब खुद अटेम्प्ट भी करेंगे, ठीक है, मेरे साथ साथ सारे अटेम्प्ट भी करेंगे जी। पहला सवाल क्या है, कह रहे हैं जी फॉर एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन। पक्की बात है, एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन है जी, पक्का एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन है, एक एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन है, ठीक है, ये एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन है। For an enzyme catalysed reaction जिसका मैकेनिज्म हमें दे रखा है, कह रहा था स्लोप एंड the intercept, ध्यान से सुनना, slope and intercept of the plot किसका, 1 upon rate versus 1 upon S। तो मैंने अभी जस्ट बताया कि 1 upon rate versus 1 upon S का जब भी ग्राफ देखता हूं फॉर enzyme catalysis तो वो क्या कहलाता है, लाइन वीवर प्लॉट। तो ये किसकी स्टोरी चल रही है जी, लाइन वीवर प्लॉट की। बहुत बढ़िया, शाबाश। अगेन तो उस प्लॉट में हमें स्लोप दे रखा है, हमें इंटरसेप्ट दे रखा है, हमें ई नॉट का वैल्यू दे रखा है, हमें k-1 upon K2 का वैल्यू दे रखा है, हमें पूछ क्या रहा है वो K1 पूछ रहा है। तो सबसे पहले तो जो जो एक चीज तो पता लगी लाइन वीवर प्लॉट है, तो इस प्लॉट के बेसिस पे ही अब ये सवाल होगा। आइए मैं इस सवाल को करना शुरू करता हूं, ठीक है, यहीं पे कर देते हैं ताकि सारी वैल्यूज यहीं लिखी हुई हैं।
चलिए जी, आइए जी। तो सबसे पहले लिखेंगे जी अपन को गिवन क्या क्या है, हमको गिवन क्या क्या है। तो हमें पहली बात तो 1 upon rate K2 E naught plus Km upon K2 E naught into में 1 बाई S। ये बात क्या कहलाती है कि सर जब भी लाइन वीवर का प्लॉट बनाएंगे, that means 1 by rate versus 1 by S का प्लॉट बनाएंगे, तो वो कहीं ना कहीं इस इक्वेशन के आधार पे बनाया जाएगा। और ये इक्वेशन कैसे आता है वही चीज हम डिस्कस करके आए हैं और वही चीज मैंने आपको लिखवाई भी है यहाँ पे, ये चीज मैंने आपको लिखवाई भी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है जी। अगेन ये तो हो गया जी 1 अपॉन रेट का expression as per Lineweaver plot. इसमें इसको हम क्या कहते हैं जी, इंटरसेप्ट। तो 1 अपॉन K2 E naught, यही तुम्हारा C होता है इंटरसेप्ट, और इसका वैल्यू दे रखा है the slope and intercept of the plot कितना दे रखा है जी, 10 की पावर 2। स्लोप कितना है जी, Km upon में K2 E naught, इसका भी वैल्यू दे रखा है कितना जी, 10 की पावर -2। बहुत बढ़िया, ठीक है, 10 की पावर 2 इंटरसेप्ट दे रखा है, 10 की पावर -2 स्लोप दे रखा है, और इन दोनों का हमें मतलब बिल्कुल पता है, 1 अपॉन K2 E naught और Km upon में K2 E naught, दोनों का वैल्यू लिख लिया, बहुत बढ़िया। अगेन हमें कुछ और भी गिवन है, इनिशियल कंसंट्रेशन, E naught क्या है, इनिशियल कंसंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट। तो E naught पता है कितना, 10 की पावर -6 मोलर। एंड अगेन एक और चीज गिवन है, K minus 1 upon K2 is equals to 1000। तो ये सारी चीज हमको गिवन है, हमसे पूछ क्या रहा है वो, K1 पूछ रहा है, बता देंगे जी। अरे जो भी पूछ रहा है बता देंगे। देखो कैसे, देखो जी कैसे, तो वो K1 पूछ रहा है, तो K1 आता कहां है, तो याद करो जब अपन ने Km मतलब मिकेलिस कांस्टेंट का एक्सप्रेशन लिखा था, K minus 1 plus K2 upon में K1, ऐसे लिखा जाता है। तो अपन को K1 निकालना है, K1 निकालना है, K minus 1, Km को नीचे ला, K1 को उधर ले जा, ये बन गया तुम्हारा एक्सप्रेशन, ये आपका बन गया जी एक्सप्रेशन। अब यहां पे आपको K1 तो निकालना है, उसके लिए पहली बात तो K minus 1 चाहिए, दूसरा K2 चाहिए और तीसरा Km चाहिए। उसको निकालने के लिए उसने डाटा दे रखा है, इसका यूज कर और वैल्यू निकाल, राइट ना। आओ जी, आओ जी, मैं निकालता हूं, आप भी मेरे साथ साथ ट्राई कर सकते हो, ठीक है जी। तो यहां से सबसे पहले तो अपने पास K2 का वैल्यू चाहिए, तो K2 का वैल्यू कैसे निकालूंगा, तो 1 अपॉन K2 E naught कितना है जी, 10 की पावर 2, ये गिवन है इंटरसेप्ट में। तो K2 को उधर ले जा और 10 की पावर -2 को, सॉरी 2 को नीचे ले आ, 10 की पावर 2 इंटू में E naught is equals to K2। तो K2 कितना हो जाएगा, E naught का वैल्यू कितना दे रखा है, 10 की पावर -6, तो ये 10 की पावर -4 बनेगा, इसको पलट दोगे तो 10 की पावर 4 ऊपर चला जाएगा। तो ये तो आ गया जी K2। अब आता है स्लोप की बारी। स्लोप कितना है जी, Km upon में K2 E naught. Guys सवाल ऐसे आएंगे, स्लोप इंटरसेप्ट दे रखा होगा, Km K2 K1 E naught substrate concentration, बस ऐसे ही सब पूछा होगा, ठीक है जी। और सवाल ऐसे ही आते हैं और काफी आते हैं, ठीक है। ये पहला सवाल है, अभी और भी सवाल मैं दिखाता हूं। तो Km by K2 E naught, ये स्लोप है, कितना है जी, 10 की पावर माइनस। अब Km कैसे निकालूंगा, मल्टीप्लाई कर दे यार, K2 E naught को उधर मल्टीप्लाई कर दे। K2 कितना निकाला, 10 की पावर 4, और E naught कितना है, -6, 10 to the power -6। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये 10 रेज टू पावर 8 बनेगा, माइनस में 4 करेंगे तो ओवरऑल इसका सॉल्व करके कितना आंसर आएगा, -4। अब ये 8 बन जाएगा माइनस का और ये प्लस का 4 है, तो ओवरऑल कितना बनेगा जी, -4। तो हाँ, अपन को K1 निकालना है, K-1 चाहिए था, तो K2 निकाल लिया, K1 निकाल लिया, K-1 यहां से निकाल लिया, K2 into में 1000। K2 कितना है जी, 10 की पावर 4 इंटू में 1000। इसको सॉल्व करोगे तो 10 रेज टू पावर 7, ये K-1। अब वैल्यू रख दो जी, वैल्यू रख दो, K1 चाहिए, K-1 कितना, 10 की पावर 7, K2 कितना है जी, 10 की पावर 4, और Km कितना है जी, 10 की पावर -4। That's it. इसको सॉल्व कर लो। अब गाइस एक बात ध्यान रखना, हमेशा जो हम रूल अप्लाई करते हैं, base are same power should be added, वो मल्टीप्लाई जब होता है तब इस्तेमाल करते हैं, तब अप्लाई करते हैं। मतलब ये फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूं e to the power x है और e to the power y है, तो यहां पे जब इनटू में है ना यार, तब मैं इसको लिख सकता हूं बेस सेम है, पावर को ऐड कर सकता हूं। वेयर एज अगर यहां पे ऑलरेडी मैं प्लस लिख दूं तब ये चीज एप्लीकेबल नहीं है। अब यही चीज को मैंने क्यों बोला, क्योंकि यहां पे अगर ध्यान से देखोगे तो 10 10 तो है, बट ये बीच में एडिशन है, तो एडिशन है तो ये चीज ऐड नहीं होगी पावर में। तो ओवरऑल ये चीज कैसे नजर आएगी, 1 2 3 4 5 6 7, इसमें जब तू 1 2 3 4 इसको ऐड करेगा तो ऑलमोस्ट तेरा 10 की पावर 7 जितना ही आंसर रहेगा। इसको ऐड करोगे तो इतना ही रहेगा, इतना ही रहेगा, ऑलमोस्ट इतना रहेगा। तो ऑलमोस्ट इतना रहेगा तो मैं इसको 10 की पावर 7 ही लिख सकता हूँ अपॉन में 10 की पावर -4। अबे समझ आया ना यार, अगर पूरे एक बाल्टी पानी में एक बूंद डाल दोगे तो वो पूरा ही पूरा नेग्लिजिबल रहेगा ना। इसको तुम दूसरे सेंस में समझ लो, इसको ऐड करोगे तो 10 की पावर 7 जितना ही टर्म बचेगा तुम्हारा अप्रॉक्सली। अब इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो 10 की power 11 and that should be the answer.
अप्रॉक्स की बात क्यों कर रहा हूं, क्योंकि ऑप्शन में ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन में अप्रॉक्स वैल्यू दे रखी, राइट ना। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। और ये सवाल 4 नंबर का है जी। जितने भी मैं सवाल करवाऊंगा enzyme catalysis के नेट के, सब 4 नंबर के हैं, 4 मार्क्स का। ये 4 मोलर नहीं है, ठीक है, इसको मोलर मत समझना, ये मार्क्स है, ठीक है, ये मार्क्स है जी। ओके गाइस, सो अगला सवाल जो नेट में पूछा गया है इसी के बेसिस पे, आइए वो मैं दिखाता हूं। और वो सवाल है जी, ये रहा जी सवाल, वो 2018 का था, ये 2017 का है। एक बार मैं सवाल आपके लिए पढ़ देता हूं। सवाल क्या कह रहा है मुझे कि the slope and the intercept, इसका 1/r versus 1/s। Simple है। क्यों सिंपल है? क्योंकि सर हाँ, जब भी 1/r versus 1/s का आप ग्राफ देखोगे तो इस ग्राफ को ही हम बड़े प्यार से एक नाम देते हैं, लाइन वीवर बर्क प्लॉट। बहुत बढ़िया। अगेन उस प्लॉट का स्लोप और इंटरसेप्ट हमें गिवन है। पूछ रहा था value of Michaelis constant for this enzyme catalysed reaction. बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। जैसे ही मुझे सवाल में एक चीज नजर आए कि हाँ 1/r versus 1/s का ग्राफ है, तो यार इसको तो हम लाइन वीवर कहते हैं। जी हाँ बिल्कुल, लाइन वीवर प्लॉट कहते हैं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया जी। अच्छा, अगर इसको लाइन वीवर कहते हैं तो इसमें निकालना क्या है हमें? मिकेलिस कांस्टेंट, Km का वैल्यू निकालना है। ठीक है सर, निकाल देंगे। तो पहले तो इसका ग्राफ बनता कैसे है, तो उसमें पहले तो तुम्हें ये एक्सप्रेशन पता होना चाहिए, ठीक है, ये पूरी चीज है। अगर ये नहीं पता तो तुम डायरेक्ट इंटरसेप्ट और स्लोप भी डायरेक्ट याद रख सकते हो, ठीक है जी। तो यहां पे जब भी मिकेलिस ये सॉरी लाइन वीवर की बात चलेगी तो इंटरसेप्ट क्या होगा, K2 E naught, और इंटरसेप्ट का वैल्यू दे रखा है जी 2 इंटू में 10 की पावर 5, ये गिवन है। अगेन स्लोप की बात करता हूं तो स्लोप कितना होता है जी, Km upon में K2 E naught, इसका भी वैल्यू दे रखा है कितना है जी, 300। कुछ नहीं करना जी, दोनों को मैनिपुलेट कर ले और Km का वैल्यू निकाल ले। आइए मैं निकाल के दिखाता हूं। तो स्लोप कितना है जी, K2 E naught 300। अब इसी पूरी चीज को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, अबे कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना यार, इसको अलग लिख लिया, 1 अपॉन K2 into E naught लिख लिया is equals to 300। ऐसा क्यों लिखा? Because जैसे मैंने ऐसा लिखा इसका वैल्यू मुझे पता है, तो वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दूंगा, ठीक है। अब इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो Km कितना होगा, पावर। इसको सॉल्व करो, ये कितना बचेगा तुम्हारे पास ओवरऑल, ये बनेगा जी 150 इंटू 10 की पावर -5, और ये बनेगा तुम्हारा ओवरऑल और 10 रेज टू पावर। अगर इसको सॉल्व करोगे आप, एक सेकेंड है ना, इसको सॉल्व कर लेते हैं अपन, थोड़ा सा इसको छोटा करना पड़ेगा, ठीक है जी। इसको सॉल्व करेंगे तो Km कितना आ जाएगा जी, 300 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 10 की पावर 5। इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो बनेगा तुम्हारा ओवरऑल, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, 3 बचेगा, तो 3/2 इंटू 10 की पावर 3 बचेगा। ये बनेगा जी 1.5 इंटू 10 की power -3। That should be the answer, option number D is the correct. कुछ नहीं किया, ये 5 है, इसकी पावर में 5 है, ये 2 0 और ये 5 जब कैंसिल आउट होंगे तो बचेगा 3, पावर में 3 बचेगा, और 2 और 3 को जब डिवाइड करूंगा तो 1.5 बचेगा answer. That should be the correct answer. 4 number का सवाल है जी, राइट ना। तो बहुत सिंपल है, बस ऐसी ग्राफ से स्लोप इंटरसेप्ट के बेसिस पे वो या तो K2 निकलवाएगा, E0 निकलवाएगा, Km निकलवाएगा, R max निकलवा सकता है, राइट ना। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखनी है। बस आपको एक्सप्रेशन कौन कौन से याद रखने, वो जो मैंने लिखवाए हैं वो चीज अगर आपको समझ आती है, वो चीज अगर आपको याद है, तो ये सारी बातें आपको आसान लगेगी, ठीक है। चलिए अगला सवाल, पिछला था जी 2017 दिसंबर का, ये है जी 2017 जून का। सेम सवाल है, सेम सवाल है। एक बार मैं सवाल पढ़ देता हूं। The catalysed reaction है, एंजाइम कैटालाइज्ड रिएक्शन का मैकेनिज्म दे रखा है इसमें ध्यान सुनना, ये बहुत सिंपल सवाल है, ध्यान सुनना। यहां पे क्या है जी, K2 and E0 दोनों का वैल्यू दे रखा है। कह रहा है the maximum velocity and turnover number. अभी मैंने इसको टर्नओवर नंबर को नहीं बताया, ठीक है, आइए मैं बता ही देता हूं, है ना, टर्नओवर नंबर क्या होता है, कोई बात नहीं, आइए मैं टर्नओवर नंबर की भी स्टोरी बता देता हूं। इसके लिए कुछ कुछ बातें जो आपको ध्यान रखनी है। सो गाइस, सवाल में वो 3 टर्म यूज करेगा, ठीक है। एक को हम कहेंगे कैटालिटिक कांस्टेंट, या इसी को अपन कहेंगे टर्नओवर नंबर, ठीक है। दूसरा सवाल में वो यूज करेगा turnover frequency, again catalytic efficiency, इसी को तू ऐसे भी लिख सकता है कैटालिटिक फ्रीक्वेंसी।
तो वो तीन टर्म सवाल में यूज करेगा अबाउट the catalyst. पहला क्या है, कैटलिस्ट कांस्टेंट क्या होता है या टर्नओवर नंबर क्या होता है, TON। Again दूसरा जो इंपॉर्टेंट है that is what, turnover frequency. पहले ऊपर नंबर है, नीचे क्या फ्रीक्वेंसी, या इसी को तू कहता है catalytic frequency. Again third is what, catalytic efficiency. तो इन तीनों को निकाला कैसे जाता है, तो आइए मैं लिख देता हूं। जब भी ध्यान सुनना गाइस प्लीज, जब भी वो सवाल में कैटालिटिक कांस्टेंट बोल दे या टर्नओवर नंबर निकालने के लिए बोल दे, तो तुम्हें करना क्या है जी, K2 निकाल दे। K2 मतलब गाइस यहां पे जो भी K2 है ना यार, ये जो K2 है इसी K2 की बात कर रहा हूं। मतलब अगर कोई एंजाइम सबस्ट्रेट मिलके एंजाइम सबस्ट्रेट बना रहा है K1 K-1 से, अगेन एंजाइम सबस्ट्रेट टूट के एंजाइम प्लस प्रोडक्ट में जा रहा है विद रेट कांस्टेंट K2। तो इस पूरी स्टोरी में जो भी तुम्हारा K2 है that is what तुम्हारा टर्नओवर नंबर है। कैसे कैसे या टर्नओवर नंबर या कैटालिटिक कांस्टेंट, सिंपल सी एक चीज होती है कि हां अपन ने बोला जो भी कैटलिस्ट है वो रिएक्शन में बाद में मिलेगा। मिलेगा कब? जब सर वो टूट के प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा और प्रोडक्ट बनाती वो खुद अलग हो जाएगा। तो अल्टीमेटली अगर मैं प्रोडक्ट फॉर्मेशन देखता हूं तो वो किस पे डिपेंड करता है, K2 पे। तो हां अगर यही रेट से प्रोडक्ट बन रहा है तो जैसी प्रोडक्ट बनेगा एंजाइम फ्री हो जाएगा, और एंजाइम फ्री हो जाएगा तो तुरंत फिर से वो यूज हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं एक एंजाइम कितनी बार यूज हो रहा है वो इसी बात पे डिपेंड कर रहा है कि वो कितनी बार फ्री हो जा रहा है, अब कितनी बार टूट के वो प्रोडक्ट और एंजाइम में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो इसी चीज को कहा जाता है कैटालिटिक साइकिल, या यूं कह ले कैटालिटिक कांस्टेंट या टर्नओवर नंबर। ठीक है, कि एक एंजाइम कितने नंबर में वो रिपीटिशन में सबस्ट्रेट के साथ कंबाइन होके कॉम्प्लेक्स बना के प्रोडक्ट की ओर जा रहा है। ठीक है, तो इसको निकालते हैं अपन K2 से। अब सवाल में अगर वो फ्रीक्वेंसी पूछ ले, फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी का एक ही मतलब होता है कि जो भी चीज है उसको टाइम के रिस्पेक्ट में डिवाइड कर दे पर सेकंड। पर सेकंड फ्रीक्वेंसी मतलब होता है पर सेकंड। अब यूनिट होता है ना इसका पर सेकंड, तो फ्रीक्वेंसी मतलब होता है पर सेकंड। तो फॉर एग्जांपल यहां पे K2 था इसका टर्नओवर नंबर, तो अगर तुम्हें टर्नओवर फ्रीक्वेंसी जानना है तो जो भी नंबर है उसको डिवाइड कर दे टाइम के साथ। ठीक है, राइट ना। अगेन अगर मुझे एफिशिएंसी निकालनी है, कैटालिटिक एफिशिएंसी, तो ये किसके बराबर होगा, तो ये बराबर होता है जी K2 upon में Km। Km क्या होता है, मिकेलिस कांस्टेंट। तो गाइज ये तीनों बातें आपको ध्यान रखनी है, ये तीनों बातें एज it is सवाल में पूछी जाती है, जैसा कि अपन ने अभी एक सवाल पढ़ा था। आइए उस सवाल को करते हैं। ध्यान रखना है, टर्नओवर नंबर पूछा है तो K2 निकाल दे, फ्रीक्वेंसी पूछा है तो टाइम का डिवाइड कर दे K2, और ईटा पूछा है तो K2 by Km कर दे, खत्म। आइए अब मैं आपको वो सवाल दिखाता हूं।
ये रहा जी वो सवाल। अब इस सवाल में ध्यान सुनना गाइस प्लीज, K1, K-1, K2 बोल रखा है, कह रहा है वैल्यू ऑफ K2 और E0 दोनों की वैल्यू दे रखी है, the maximum velocity. तो गाइस जब भी वो मैक्सिमम एक टर्म यूज करता है वेलोसिटी, वेलोसिटी का मतलब होता है स्पीड, हाँ कितनी जल्दी जा रहा है, तो वो कहीं ना कहीं मैक्सिमम वेलोसिटी से हमें क्या समझाना चाह रहा है, मैक्सिमम रेट। तो एक चीज तो अपन को यहां से क्या निकालनी है सर, मैक्सिमम रेट, जिसको मैं किससे रिप्रेजेंट करता हूं, आर मैक्स से। ये बात बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए जी। अरे मैक्सिमम रेट को आर मैक्स बोला था हमने, और इसका वैल्यू भी हमने याद किया था K2 E naught, right ना, that is what R max. Again दूसरी बात कह रहा है मैक्सिमम वेलोसिटी बतानी है और दूसरा टर्नओवर नंबर। टर्नओवर नंबर मतलब अगर टर्नओवर नंबर बताना है तो सिंपल K2 बता दे, खत्म। तो अब देख सवाल में करना क्या है, K2 तो गिवन नहीं है तुझे, अबे K2 तो गिवन ही है ना यार, तो टर्नओवर नंबर तो डायरेक्ट ही निकल गया, K2 तो उसने नहीं रखा है। तो अब देख ले ऑप्शन उड़ा दे, K2 है तो K2 का वैल्यू कितना है 3.42 इंटू 10 की पावर 4। तो गाइज जैसे उसने ऑप्शन में दिया है पहले this and this, तो ये ऑप्शन किसके बेसिस पे, तो क्योंकि उसने सवाल में पूछा मैक्सिमम वेलोसिटी, तो पहले ऑप्शन में जो है मैक्सिमम वेलोसिटी का वैल्यू है और दूसरे में है जी टर्नओवर नंबर, और टर्नओवर नंबर मतलब K2। तो तुझे पता है कि सर हाँ K2 ही टर्नओवर नंबर है, तो यहाँ पे 10 की पावर 4 है, 10 की पावर 4 है, 10 की पावर 6, 10 की पावर 2, इसको हटा दे, ये दोनों ऑप्शन कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये भी गया ये भी गया। अबे 10 की पावर 4 तो रहेगा ही ना टर्नओवर नंबर में, तो 3.42 इंटू 10 रेज़ टू पावर 4 तो ये रहेगा ही रहेगा, मतलब ए और बी है ना, 50-50 ऑप्शन हो गया। अगेन अगर मैं कहता हूं तुम्हारे पास क्या मैक्सिमम वेलोसिटी मतलब आर मैक्स, आर मैक्स किसके बराबर होता है K2 E naught के, बहुत बढ़िया। K2 कितना है जी, तो K2 तूने जो गिवन है 3.42 इंटू 10 की पावर 4 इंटू ई not कितना है 10 की पावर -2, इसको सॉल्व करोगे 3.42 इंटू 10 की पावर 2, ले भैया ऑप्शन नंबर 10 की पावर 2 is the correct answer, 4 number. ऐसे 4-4 नंबर के सवाल है ना, बिल्कुल मजाक है, बस तुम्हें बस कुछ कुछ बातें ध्यान रखनी है जो मैंने ऑलरेडी बताई हैं, उसी के बेसिस पे सारी बातें कर रहा हूँ, ठीक है। ये 4 नंबर का सवाल है, ठीक है। इसमें R max that means maximum velocity पूछा और टर्नओवर नंबर पूछती, तुझे एक ही चीज पता होनी चाहिए K2। तो जब भी टर्नओवर नंबर या कैटालिटिक कांस्टेंट पूछेगा K2, turnover frequency या कैटालिटिक फ्रीक्वेंसी पूछेगा K2 by time, और कैटालिटिक एफिशिएंसी पूछेगा तो K2 by Km, that's it, ठीक है। चलिए जी आगे चलता हूं, अगले सवाल की ओर चलते। जैसा कि है जी ये सवाल है, ये सवाल क्या कहता है एक बार सारे ध्यान से सुनेंगे। कह रहा था R max and the Km, R max मतलब मैक्सिमम रेट, Km मतलब Michaelis constant for enzyme catalysed reaction is. तो तुम्हें Km का वैल्यू दे रखा है, आर मैक्स का वैल्यू दे रखा है।
ये are max का वैल्यू Km का कितना है जी, 10 की पावर -6 मोलर। कह रहा the rate of the reaction when the substrate concentration is this. Substrate का कॉन्सेंट्रेशन कितना दे रखा है, 10 की पावर -6 मोलर। तो गाइस इसमें आपको मिली सेकेंड्स लगने चाहिए, मिली सेकेंड्स। क्यों? क्योंकि मैंने जब आपको केस पढ़ाए थे उसमें मैंने बोला था जब भी सबस्ट्रेट का कॉन्सेंट्रेशन Km के बराबर होगा, अब यहां पे सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर 6 है, Km का वैल्यू भी 10 की पावर 6 है, तो वो कह रहा है बता रेट ऑफ रिएक्शन क्या होगा। अबे जितना मैक्सिमम है उसके हाफ हो जाएगा। बोलो जी, तो जब भी Km बराबर SK होता है, R max कितना होता है जी, या रेट कितना हो जाता है जी, R max by 2, that's it. R max कितना है जी, 2 इंटू 10 की पावर -3 बाय 2, उड़ा दो, आंसर will be -3। जय माता दी। राइट ना गाइस, ऑप्शन नंबर जो बी है वो तुम्हारा सही हो जाएगा। आइए आगे चलते हैं, अगला सवाल ये रहा जी। ये सवाल क्या कहता है हमें, प्लीज जरा ध्यान से सुनना। तो ये सवाल कह रहा है for the enzyme substrate reaction, इसमें प्लॉट किसके बीच में है जी, 1/r versus 1/S naught। तो जैसी 1 upon rate versus 1 upon S naught, या यूं कह ले सबस्ट्रेट की स्टोरी आ गई, तो तुझे एक चीज डेफिनेटली पता होनी चाहिए कि सर हाँ लाइन वीवर प्लॉट है, बहुत बढ़िया, ठीक है जी, लाइन वीवर प्लॉट है और उसका स्लोप दे रखा है यार हमें 40। तो जरा ध्यान से सुनना, स्लोप दे रखा है लाइन वीवर प्लॉट का, तो स्लोप होता है जी Km upon में K2 E naught, इसका स्लोप दे रखा है। If the enzyme concentration, again enzyme का कॉन्सेंट्रेशन भी दे रखा है, यूनिट्स का भी ध्यान रखना होता है गाइस, 2.5 माइक्रोमोलर है, माइक्रोमोलर है, तो अगर माइक्रोमोलर है तो इसको तू मोलर में बदलेगा तो 2.5 into 10 raised to power -6 molar इतना है। तो ई नॉट का वैल्यू दे रखा है, स्लोप का वैल्यू दे रखा है, पूछ क्या रहा है, कैटालिटिक एफिशिएंसी। बहुत आसान है, कैटालिटिक एफिशिएंसी पूछ रहा है, तो ईटा क्या होता है जी, तो ईटा होता है K2 upon में Km। सवाल उठता है कि सर हाँ उसने ई नॉट दे रखा है, उसने स्लोप भी दे रखा है, बट यार यहां से हमको K2 by K1 दोनों वैल्यूज को निकालना पड़ेगा तभी ईटा निकलेगा। तो लेट सपोज अगर तुम यहां से कोशिश करोगे तो तुम एक भी वैल्यू नहीं निकाल पाओगे। मतलब क्या, मतलब कहने का ये कि मान ले तूने अगर Km निकालना है तो इसको तू क्रॉस मल्टीप्लाई करेगा, भाई क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ना तो 40 इंटू K2 E naught लिखोगे तो Km का वैल्यू निकलेगा ही नहीं। क्यों? क्योंकि तुम्हें K2 भी नहीं पता ना यार। ऐसी मान ले अगर तुझे K2 का वैल्यू निकालना है तो तुझे Km भी नहीं पता। तो सवाल में डाटा इतना ही गिवन है, पर ना ही तू इंडिविजुअली K2 निकाल सकता है ना ही Km निकाल सकता है। तो इस सवाल को कैसे करेंगे, तो बहुत आसान है, नहीं निकाल सकते तो एज it is रख दे, एज it is रख दे मतलब इस Km का वैल्यू निकाल, कितना है जी, 40 इंटू K2 E naught, रख दे ऊपर, तो ईटा बनेगा जी K2 40, Km का वैल्यू कितना हो जाएगा K2 E naught, K2 से K2 काट दे, एक ऑफ 40 इंटू में ई नॉट कितना है 2.5 इंटू 10 की पावर -6, ई नॉट तो पता है ना आपको, इसको ऊपर ले जा तो बनेगा क्या 10 की पावर 6 अपॉन 40 इंटू में 2.5, ये पॉइंट नीचे 10 आ गया, this will cancel out, 100 and 10 raised to power 4, ये आपका आंसर आ जाएगा 10 रेज़्ड टू पावर 4। तो option number D is the correct, that's it. 4 number का सवाल है जी। ठीक है जी, आइए मैं आगे चलता हूँ। सवाल करते रहिए जी, सवाल बहुत है, सवाल बहुत है जी। ये लो जी सवाल, ये लो जी सवाल। पिछले वाला दिसंबर का था 2014 का, ये है जी जून का। कह रहा है in the Lineweaver plot 1 upon R versus 1 upon S, the y intercept is, y का जो इंटरसेप्ट है, अबे y axis का जो इंटरसेप्ट है तो पक्का ही ये लाइन वीवर प्लॉट है, उसने बोल भी दिया है, और ना भी बोले तो 1 by R versus 1 by S plot सुनते ही हमें इतना तो पता है कि सर हाँ वो लाइन वीवर प्लॉट ही है। और उसमें उसने बोला है इंटरसेप्ट, इंटरसेप्ट का वैल्यू दे रखा है, इंटरसेप्ट क्या होता है K2 E naught। देखो गाइस, मजा तब आएगा सवाल करने में जब इससे पिछली बातें जो मैंने आपको बताई हैं वो सारी की सारी आपको पता हो, आपको याद हो, आपने उसको लिख लिख के देखा हो, है ना। तो क्योंकि सीक्वेंस भी मैंने वही लिखा, मैंने सबसे पहले कैटलिस्ट क्या होता है उसको जाना, फिर अगेन उसके बेसिस पे वो कैसे रिएक्शन के रेट को बदलता है उसको जाना, फिर उस पर सवाल कर दिया, खत्म। फिर आगे चल पड़ा enzyme catalysis जाना, उसको सॉल्व किया, ऐसे से लगाया, फिर एक फाइनल एक्सप्रेशन बना, फिर उस फाइनल एक्सप्रेशन से दो ग्राफ बनाए, रेट वर्सेस सबस्ट्रेट कॉन्सेंट्रेशन और rate 1 by rate versus 1 by substrate concentration. फिर दोनों के ग्राफ को समझा, उससे कुछ कुछ बातें निकाली, वो भी लिख दी। फिर वहां तक मेरी स्टोरी खत्म हो जाती है, फिर मैं आगे चल पड़ा, फिर मैंने सवाल कर दिया, that's it. तो फिजिकल को करने का सबसे बढ़िया तरीका यही है कि पहले तो कुछ कुछ बोलो, थ्योरी पढ़ो, तो थ्योरी पढ़ते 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 एक फॉर्मूला मिल जाएगा, फॉर्मूला पढ़ लो। अब जैसे ही फॉर्मूला मिला तो देखो उस फॉर्मूले में कुछ यूनिट्स हैं, तो अगर यूनिट्स हैं तो देख लो, नहीं तो डायरेक्ट उस फॉर्मूले पे सवाल कर दो, that's it. तो अपन सीक्वेंस भी उसी को फॉलो कर रहे हैं, अपन ने पहले कुछ फॉर्मूलेज बनाए, कुछ फॉर्मूलेज देखे, कुछ कॉन्सेप्ट्स को समझा, फिर अब हम सवाल कर रहे हैं। ठीक है, तो let suppose यहां पे अपने पास E naught, K2 E naught कहीं ना कहीं इंटरसेप्ट की वैल्यू में आता है, that is what 1 upon K2 E naught is equals to 5000 per mole second. वो हमसे पूछ क्या रहा है, एक और वैल्यू दे रखा है उसने, ई नॉट का वैल्यू दे रखा है, कितना है जी 10 की पावर -9 मोलर। टर्नओवर नंबर पूछ रहा है, तो I think so ये बात शायद तुझे पता होगी, बिल्कुल पता होगी कि हाँ मास्टर आपने अभी बताया है कि जो भी टर्नओवर नंबर है उसको K2 के बराबर रख दो, तो रख दिया जी, K2 के बराबर रख दिया। अब जैसे ही मैंने K2 के बराबर रखा, तो तुझे टर्नओवर नंबर निकालने का मतलब अब ये समझ आता है कि सर मुझे K2 निकालना है। K2 निकाल दो जी, निकाल दो। इसको यूज करके इस 5000 को नीचे लाओ, इनटू में E naught 10 की पावर -9, इसको सॉल्व करूंगा 10 की पावर -6, ठीक है। इसको ऊपर लेके जाऊंगा तो ये बनेगा 2 into 10 raise to power -5, ये बन जाएगा जी आपका सॉरी प्लस का 5 K2। Option number D is the correct, plus का 5, that's it. अब थोड़ा बहुत कैलकुलेशन तुम्हें पता होना चाहिए। इसको मैंने सॉल्व किया, ये 3 0 है प्लस में, ये माइनस में, तो इसको कैंसिल आउट करूंगा तो -6 बनेगा। इसको ऊपर लेके गया तो बनेगा जी 10 की पावर 6 अपॉन 5, फिर उस 10 की पावर 6 में से एक 10 मैंने हटा लिया तो 10 इंटू 10 की पावर 5 ऐसा भी लिख सकता हूँ। फिर 5 और 10 को कैंसिल आउट किया तो ये आंसर आ गया था। That's it, option number D, right ना। आइए आगे चलते हैं, आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं। सवाल अपने पास बहुत है, बहुत है जी। लीजिए जी, ये भी सवाल है, सारे नेट के सवाल है जी, जितने भी नेट में सवाल आए हैं अभी तक के मैं सारे लेके आया हूं on the basis of enzyme catalysis। और वो करने कैसे हैं उसके लिए भी मैंने ये जो स्लाइड लिखी है ना यार, ये जो स्लाइड लिखी है, जितने भी सवाल है ना enzyme catalysis के, आपके सारे के सारे सवाल इन्हीं दोनों स्लाइड्स के बेसिस पे हो जाएंगे। एक तो ये स्लाइड है, ये स्लाइड the most important है। दूसरा कौन सी स्लाइड है जी, ये वाली स्लाइड, राइट ना, ये वाली स्लाइड, राइट। दोनों स्लाइड से ही कहीं ना कहीं हम सारे के सारे जो भी प्रीवियस ईयर है वो कर रहे हैं, ठीक है ना। तो आइए, ये जो सवाल है जो नेट 2012 में पूछा गया है, that is, ये भी कहीं ना कहीं वही बोल रहा है Michaelis Menten mechanism for the following reaction. तो इसमें उसने एक रिलेशन दे रखा है, ये उसने एक रिलेशन दे रखा है, राइट ना, ये रिलेशन उसने दे रखा है। अब the value of K2 and Km वो पूछ रहा है, बिल्कुल ठीक है। तो आइए इस सवाल को कैसे करना है। तो गाइज इस सवाल में अगर आप देखोगे तो इस सवाल में हमको कोई डायरेक्ट वैल्यू नहीं दे रखा, मतलब एक तो उसने एक्सप्रेशन दे रखा है और डायरेक्ट हमसे वैल्यू पूछ लिया है, K2 का बताओ और Km का बताओ। तो जब ऐसी सिचुएशन हो तो हमें बस एक ही चीज की मदद लेनी है, and that is what, comparison. मतलब हमें कुछ ऐसा ऐसा इक्वेशन बनाना पड़ेगा और उसको जैसे ही मैं कंपेयर करूंगा तो मुझे दोनों वैल्यूज मिल जाएंगी। अब जो भी मैंने बोला आइए मैं करके दिखाता हूं, ठीक है। तो हमको ये पता है, क्या पता है, जो उसने दिया है, V upon E naught S बराबर 1.4 into 10 raised to power 2 minus, that should be 10 raised to power 4 V upon में E not. अब गाइज यहाँ पे V क्या है, तो वहां पे वो मेंशन भी करेगा और नहीं भी करेगा तो आपको पता होना चाहिए यहाँ पे V क्या है, रेट ऑफ the reaction, है ना। तो हमने तो R लेके यूज किया है, तो तू R लिख सकता है, बिल्कुल लिख सकता है, बिल्कुल आजाद है, तू R लिख ले, ठीक है। तो ये गिवन है, पूछ क्या रहा है, K2 और Km का वैल्यू, ठीक है जी। जो पूछेगा वो बता देंगे हम, बिल्कुल बता देंगे। K2 पूछ रहा है एंड Km पूछ रहा है, ये वो पूछ रहा है। अब बताएंगे कैसे, तो उसने सवाल में मिकेलिस मेंटे मैकेनिज्म इस नाम को मेंशन किया है, और इस नाम को सुनते ही हमें कुछ कुछ होना चाहिए, राइट ना। क्या होना चाहिए, आइए मैं बताता हूं क्या होना चाहिए। तो हमें पता है सर मिकेलिस मेंटे मैकेनिज्म के अकॉर्डिंग रेट कैसे लिखा जाता है, K2 E naught S upon S plus में Km, बिल्कुल बिल्कुल जी ऐसे लिखा जाता है। अब इसको रीअरेंज करके हमें कहीं ना कहीं ऐसा एक इक्वेशन या ऐसा एक रिलेशन बनाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि उसी को कंपेयर करके मैं ये वैल्यूज निकाल पाऊंगा। तो बिल्कुल आसान है जी, स्टोरी बिल्कुल क्लियर है। अब अपन इसको सिंपल मैनिपुलेट करेंगे, है ना। तो मैंने लिखा रेट S plus में Km, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई किया। रेट क्या है जी, या इसको और ढंग से लिखना चाहता है तो रेट के अपॉन में E not E S दिख रहा है, E not E S को नीचे ले आ, रेट E not S, यहां पे सिर्फ K2 बचेगा, S plus में Km, that's it. ये पहला स्टेप है। अगेन इस वाली चीज को क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो कितना बचेगा, रेट S plus में Km upon में E not S, ये किसके बराबर है जी, K2 के बराबर। बहुत बढ़िया, इसको अंदर मल्टीप्लाई करो, R into में S का कॉन्सेंट्रेशन प्लस R into में Km upon में E naught S, that should be K2। अब इसको भी अगर मैं सेपरेट लिखना चाहूं, सेपरेट मतलब इसको मैंने whole divide E naught E S किया, इसको सेपरेट कर ले, सेपरेट करेगा तो कैसे नजर आएगा, RS upon में E not S, पक्की बात है, प्लस R Km upon में E not into में S, ये किसके बराबर है जी, K2 के बराबर। ये सारे स्टेप्स मैं क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मुझे कहीं ना कहीं ऐसा एक इक्वेशन बनाना है। क्यों बनाना है भैया, क्योंकि भैया सवाल में यही इक्वेशन दिया है और कुछ पूछ लिया है, कुछ वैल्यूज उसने मेंशन नहीं की हैं, तो हमें कहीं ना कहीं इसको कंपैरिजन के बेसिस पे ही सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है जी, सॉल्व करना पड़ेगा। तो मैंने इक्वेशन बनाना शुरू किया और इसके बेसिस पे हमें लेफ्ट हैंड साइड में क्या रखना, R upon E naught upon में S, है ना। तो इस पूरी चीज को उधर ले जा, पहले तो इसको काट दे, इसको उधर ले जा, R K M E naught S, इसको उधर लेके जाऊंगा, K2 minus R upon में ई नॉट। बोलो जी, अब यहां पे सिर्फ R rate upon E naught S चाहिए, Km को भी उधर ले जाओ, ले जाओ जी, R upon E naught S बराबर K2 upon Km minus R upon E naught into में Km, that's it, right ना। अब ये जो इक्वेशन है ये शायद हल्की फुल्की जो हमें गिवन है ना यार, वैसी दिख रही है, दिख रही है, तो अब तू इजीली इसको कंपेयर कर और जो भी वो पूछ रहा है उसका उत्तर कर दे। आइए जी, अब मैं इसको कंपेयर करता हूं। तो on comparing both these equations, तो तुझे अगर मैं देखूं तो यहाँ पे रेट है, रेट है, तो रेट को छोड़ के जो भी पहले वाली चीज होगी वो कहीं ना कहीं 10 की पावर 4 अपॉन ई not होगी। बोलो जी, तो अगर मैं इसको कंपेयर करूं, इसको और ढंग से लिखूं, तो rate upon E naught into में एस ये किसके बराबर है, 1.4 into 10 raise to power 2 minus 10 की पावर 4 रेट अपॉन में ई नॉट. पक्का ये गिवन है, हमने जो बनाई है वो कैसे दिख रही है, R upon E naught S बराबर K2 upon में Km minus 1 upon Km into R upon में ई नॉट. ऐसा भी लिख सकता हूं, बिल्कुल लिख सकता हूं। ऐसा इसलिए लिखा क्योंकि अब ध्यान से देखना, कंपैरिजन बहुत ईजी हो चुका है। तुझे पता है सर अगर R upon E not है, R upon E naught है, तो इसको जब तू कंपेयर करेगा तो ये वैल्यू किसके बराबर है जी, 10 की पावर 4। तो 1 अपॉन Km कितना है, 10 की पावर 4। अब यहां से जो पूछ रहा है उसकी पहली वैल्यू तुझे मिल चुकी है, that is 10 की पावर -4। यहां से वो पूछ क्या रहा था Km, तो Km कितना है जी, 10 की पावर -4, पहला उत्तर। तो सवाल तुम्हारे मन में होगा कि सर यार इतना सॉल्व करना पड़ेगा क्या? हाँ हाँ, क्यों क्यों? क्योंकि भैया 4 नंबर का है मुन्ना, 4 नंबर का है तो सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है जी। तो ये Km हो गया। अगेन जब तू इसको कंपेयर करेगा तो K2 upon में Km ये किसके बराबर है जी, इसके बराबर, Km को मल्टीप्लाई करते हैं, Km कितना है जी, 10 की पावर -4। तो उत्तर will be 1.4 into 10 raise to power -2, that should be K2, right ना। तो ये तुम्हारा वैल्यू आ जाएगा K2 का, ये आ जाएगा जी Km का, और जो अभी ऑप्शन दे रखा है उसमें तो अब मैच कर सकता है ईजिली। तो 10 की पावर -4 आ रहा है, प्लस 4 नहीं आ रहा, हटा दे, बचेगा C और D। और इसमें भी अगर तो यहाँ पे ध्यान से देखेगा तो 10 की पावर I think so यहाँ पे 12 था ना, 12 था, 12 था, अपन ने मिस कर दिया, 12 था, 12 था जी, सवाल में भी देख लो 12 है, 12 है जी, बिल्कुल 12 है, ठीक है, कोई बात नहीं, 12 कर देंगे, 12 है जी, 12 है जी, घटाएंगे जी 8 आएगा, 8 आएगा। उत्तर है जी 10 की पावर 8 और 10 की पावर -4। जय माता दी। Option number C is the correct one, right guys. तो ऐसे सवाल थोड़े बहुत लेंदी भी आ सकते हैं, पर लेंदी क्या है, बस जैसे ही तुमने इस इक्वेशन को देखा, इस क्वेश्चन को, तो एक तो इक्वेशन गिवन थी, सवाल उठता है कि सर इक्वेशन के साथ साथ उसने डायरेक्ट पूछ लिया, कुछ वैल्यूज नहीं दी। तो जब भी ऐसा हो ना तो तुम्हें कंपैरिजन करना होता है इक्वेशंस का, ठीक है जी। आइए मैं आगे चलता हूं। ये सवाल है जी नेट 2021 का, सेम है सेम है सेम है, जितने भी हम सवाल कर रहे हैं ना उसके कॉन्सेप्ट सेम ही है जो अपन डिस्कस कर चुके हैं। तो कह रहा है कार्बोनिक एनहाइड्रेस, मैं सवाल पढ़ रहा हूं, कार्बोनिक एनहाइड्रेस जो कि कैटलाइज कर रहा है hydration of CO2 in blood vessel, ठीक है। तो इस पूरी लाइन में अपन को जो समझ आता है वो ये है कि ये जो कार्बोनिक एनहाइड्रेस है ये एक एंजाइम है जो किसी हाइड्रेशन ऑफ CO2 को in blood, red blood cell उसको कैटलाइज कर रहा है, सिंपल सी बात है। तो ये कार्बोनिक एनहाइड्रेज क्या है, एक एंजाइम है, पहली बात तो ये। दूसरा यहीं से इसका कॉन्सेंट्रेशन भी हमको नजर आ रहा है, that is what E naught. Obviously enzyme का कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, ई नॉट, ठीक है जी। अगेन ये पीएच दे रखा है, ये उसका टेम्परेचर दे रखा है। कह रहा है the rate of the reaction reaches its maximum value when varied substrate concentration. जो उसका रेट है वो मैक्सिमम रीच करता है जब मैं उसको कॉन्सेंट्रेशन के साथ वेरी करता हूं, और उसको रिलेट कैसे किया गया इस इक्वेशन से। अब फिर से ध्यान सुनना, ये इक्वेशन दे रखी है, कह रहा है हमें कैटालिटिक एफिशिएंसी बताओ। तो बहुत बढ़िया जी, कैटालिटिक एफिशिएंसी बताना है मतलब ईटा बताना है, मतलब कि K2 by K1 है। ये बात सबको पता होनी चाहिए, बिल्कुल अभी अपन डिस्कस करके आए हैं। तो सवाल उठता है कि सर हाँ, क्योंकि ईटा बताना है तो ईटा के लिए एक तो K2 चाहिए, एक Km चाहिए। अब दोनों बातों को हम देखेंगे कैसे, निकालेंगे कैसे, तो उसके लिए ये एक रिलेशन दे रखा है, 1 upon rate is equal to 4 का अंदर मल्टीप्लाई करूंगा, 4 प्लस 40 अपॉन में S। अब इसको जब मैं सॉल्व करूंगा तो यहां पे जैसे मैंने इसको सॉल्व किया तो इसको सॉल्व करूंगा तो 1 अपॉन are है, 4 प्लस 40 इंटू में 1 अपॉन एस, ऐसा भी लिख सकता हूं। और तुम्हें पता है अगर मैं इसमें Lineweaver, obviously 1 upon rate है, तो अगर मैं इसका इक्वेशन देखता हूं तो 1 upon K2 E naught plus Km upon में K2 E naught into में एस, राइट। इन दोनों का अगर मैं कंपैरिजन देखूं, इन दोनों का कंपैरिजन देखूं तो जो मेरे पास 1 अपॉन K2 E naught है that should be 4, और अगेन Km upon में K2 E naught है that should be 40। तो जैसे ही मैंने कंपेयर किया, यार कंपेयर क्यों किया, क्योंकि हाँ जैसे अपन ने पिछला सवाल किया वैसे ही ये है कि इसने डायरेक्ट एक रिलेशन दिया और डायरेक्ट वैल्यू पूछ लिया, तो हमें तो कुछ नहीं पता, तो हम कंपेयर करेंगे। कंपेयर किया तो हमें एक तो K2 E naught 1 upon K2 E naught का वैल्यू मिल गया और Km upon में K2 E naught का वैल्यू मिल गया। अब जो भी वैल्यूज मिला इसका यूज करूंगा, इसको सॉल्व करूंगा तो यहां से तो पहली बात K2 निकलेगा, 1/4 इंटू में E naught कितना है 2.5 इंटू 10 की पावर -9। इसको सॉल्व करोगे तो K2 बनेगा जी, ये बनेगा 10 रेज टू पावर 9 ऊपर चला जाएगा, ये बनेगा 10, तो K2 बन जाएगा जी 10 रेज टू पावर 8। ये K2 आ गया। अब इसको यहाँ रख दें तो Km कितना नजर आएगा, तो मैं 40 इंटू 2.5 इंटू 10 की पावर -9 इंटू में, इसको सॉल्व करो तो इंटू में कितना आएगा जी Km का वैल्यू K2 E naught into में 40, तो 40 इंटू K2 कितना है जी, K2 का वैल्यू है अपने पास जो अपन ने अभी सॉल्व किया 10 की पावर 8 इंटू 2.5 इंटू 10 की पावर -9। गाइस कुछ नहीं किया, सिंपल वैल्यूज को सब्सटीट्यूट कर रहा हूँ, ठीक है। अगेन इसको सॉल्व करूंगा तो नीचे 10 है, 10 से 10 कैंसिल, 100 इंटू 10 की पावर 8 इंटू 10 की पावर -9। सॉल्व कर लो, ये बनेगा जी 10 इंटू 10 की पावर -1, ये बन जाएगा जी ओवरऑल 10, ठीक है। तो तुम्हारा आंसर Km का कितना आ जाएगा जी 10, K2 का कितना आ जाएगा जी 10 रेज टू पावर 8, ईटा कितना हो जाएगा 10 की पावर 8 अपॉन 10, कैंसिल कर दे 10 की पावर 7, 10 की पावर 7, 4 नंबर खत्म। That's it. So guys overall जितने भी हमने सवाल किए हैं वो कहीं ना कहीं एक ही बात हमें बता रही है कि हाँ, एक तो तुझे लाइन वीवर प्लॉट आना चाहिए, दूसरा तुम्हें कहीं ना कहीं मिकैलिस मेंटे का वो सारा का सारा जो स्टोरी अपन ने बोला रेट का, आर मैक्स का, वो तीनों केसेस जो हमने पढ़े वो सारी बातें इंपॉर्टेंट है, राइट गाइस। तो आज के सेशन में हमने क्या क्या बातें डिस्कस करी हैं, आइए मैं एक छोटा सा रिकैप आपको दे देता हूं। आज के सेशन में हमने डिस्कस किया एक तो कैटलिस्ट और वो कैसे अफेक्ट करता है किसी भी रेट के रिएक्शंस को, उस पर अपन ने सवाल किया था। फिर हमने कहा था कि जो भी मिकैलिस कांस्टेंट है या मिकैलिस मेंटे मैकेनिज्म है जो कहीं ना कहीं enzyme catalysis को एक्सप्लेन करता है, तो उस बात को भी हमने डिटेल में समझा और वहां से अपने पास एक रेट का एक्सप्रेशन आया which is K2 E naught S upon में S plus में Km। जैसे ये Km आया तो इस Km का वैल्यू है जी K-1 plus K2 upon में K1, और इसका वैल्यू तो ये है, इसका नाम क्या है जी मिकैलिस कांस्टेंट। अगेन इसमें हमने जब प्लॉट बनाया रेट वर्सेस S का, तो उसका ग्राफ बनाते ही जो रेट का वैल्यू मिला वो मिला जी K2 E naught। कब? At high concentration. At high concentration की जब मैं बात करता हूं तो वहां पे जो रेट का एक्सप्रेशन मिला वो ये मिला। गाइस ये सारी बातें हमने ऑलरेडी लिख भी ली हैं समरी में, ठीक है जी। तो उसके बाद इसी के बेसिस पे हम कह सकते हैं कि सर S के रिस्पेक्ट में इसका ऑर्डर क्या है, जीरो है। ऐसी जब मैं कहता हूं जी लो पे, लो कॉन्सेंट्रेशन पे इसका वैल्यू क्या है जी, K2 E naught into में S। ये फर्स्ट ऑर्डर है, बाय में K है, ये फर्स्ट ऑर्डर है, राइट ना, ये फर्स्ट ऑर्डर है। अगेन जो इंपॉर्टेंट वन था थर्ड केस, जब मैं कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सबस्ट्रेट बराबर मिकैलिस कांस्टेंट की बात करता हूं तो उस केस में जो रेट होता है ना यार, वो मैक्सिमम के हाफ हो जाता है। पक्की बात है, पक्की बात है, राइट ना। और इस पे अपन ने सवाल भी किया। तो एक तो स्टोरी ये है, दूसरी स्टोरी जो आपको ध्यान रखनी है वो है जी लाइन वीवर की, जिसमें 1 upon R is equal to 1 upon K2 E naught plus K M upon में K2 E naught into में 1 बाई S। तो इसको अपन याद रखेंगे। इसकी स्टोरी के बेसिस पे हमें एक चीज पता है, इसका स्लोप क्या होगा जी, स्लोप होगा जी के एम अपॉन में K2 E naught, इसी को अपन कहते हैं के एम अपॉन में are max. और इंटरसेप्ट क्या होगा जी, 1 अपॉन में K2 E naught, इसी को अपन कहते हैं 1 अपॉन में are max. Guys ये सारी बातें अपन ने देखी, पढ़ी, जानी और इस सभी बातों को अपन ने अप्लाई भी किया सवालों में, सारी बातों को हमने क्वेश्चंस के बेसिस पे भी समझा, राइट ना। तो आज के सेशन में जो हमने डिस्कस किया है that is what enzyme catalysis. I hope guys ये सारी बातें आपको समझ आई होंगी, सारी बातें आपके लिए यूजफुल रही होंगी। All the best guys, thank you so much for watching, thank you.